रिकॉर्डिंग दबा दी है मैंने, आप लोग कृपया परमिशन दे दीजिए। आज हम जो बड़े स्तर पे बात करेंगे लाल किताब के फरमान नंबर पाँच से संबंधित ज्यादा बात होगी आज। पाँच के अलावा भी होगी, लेकिन पाँच इसलिए बोल रहा हूं कि आप लोग इस फरमान को अच्छी तरीके से देखिएगा कि जब हम कुंडली का फलादेश करें तो हमारे लिए क्या-क्या चीजें बहुत ज्यादा जरूरी होंगी फलादेश करते समय किसी भी कुंडली का। और पहले ये बता दूं, एक भी शब्द लाल किताब में फालतू नहीं है, और मैं भी जब रिकॉर्डिंग दबा देता हूं तो उसके बाद एक भी शब्द इधर उधर या फालतू का नहीं बोलता हूं। लाल किताब से जब हटूंगा तो ये भी बोल दूंगा कि ये लाल किताब का नहीं है। जब मैं अपना अनुभव या अपने गुरुजनों का अनुभव दूंगा तब भी बोल दूंगा कि ये हमारा है, ये किताब से नहीं है, और इसको आप अपना बनाने के लिए अपने अनुभव में लीजिए, एक्सपीरियंस करिए, लोगों के टेबे पे अप्लाई करिए। बिल्कुल सीधा सरल सिद्धांत है। मैं प्योर लाल किताब देता हूँ, प्योर लाल किताब मैं कंटिन्यू बोलता रहूंगा। जब भी लाल किताब से हटूंगा, इतर होऊंगा, तो मैं टोक दूंगा कि मैं ये शब्द लाल किताब के नहीं बोल रहा हूं या इन शब्दों का लाल किताब से कोई ताल्लुक नहीं है, ये ध्यान करिएगा, क्योंकि मैं लाल किताब में मिक्सिंग नहीं करना चाहता कोई भी, और लाल किताब में मिक्सिंग नहीं करना चाहता तो समझ जाइए कि लोग फिर केपी को, वैदिक को, पाराशरी को सब कैसे मिक्स कर सकते हैं। मैं तो करना ही नहीं चाहता, क्योंकि लाल किताब अपने आप में परिपूर्ण है। अधूरी होती तो करते ना, अधूरी है ही नहीं। तो सबसे पहला पॉइंट है कि फलादेश के समय किन किन चीजों का ध्यान रखना है, और कंप्लीट ये चीजें जो बता रहा हूं नोट करने लायक है, एक भी चीज ऐसी नहीं है जो फालतू होगी। सबसे पहले लाल किताब की कुंडली को बदल लीजिए, नहीं भी बदलते तो भी कोई आफत नहीं है, क्योंकि लाल किताब को, लगन को हमेशा मेष राशि से चलाया गया है। पहला नियम यही है। आप नंबर लिखा हुआ देख लें, मुझे तो आदत है मैं नंबर भी लिख देता हूं, किसी का कर्क है या सिंह है या कुछ भी है, मैं तो उसको देखता ही नहीं, मैं तो खाना नंबर एक देखता हूं। अगर आप लोगों को आदत ना बने, क्योंकि कुछ लोग नए भी हैं और नए लोग अमूमन लाइव कम आ रहे हैं जो मैं देख रहा हूं, पुराने लोग ही ज्यादा लाइव आ रहे हैं। तो ये चीज सबसे पहले ध्यान रखनी है। उसके बाद पिछली क्लासों में जाएंगे आप देखेंगे वहां पे जिन्होंने भी रिकॉर्डिंग सुनी है और जो लाइव आए हैं उनको सबको पता होगा, सबसे पहला नियम है दृष्टि। लाल किताब की दृष्टियां अलग हैं, सब पे खुल के बताया है। और फिर खाने, खाने यानी कि लगन, जिसे खाना नंबर एक कहा गया। फिर सेकंड हाउस, खाना मतलब हाउस, दो तीन घर इस तरीके से। उसके बाद देखना चाहिए कायम गिरह।
अमूमन कायम गिरह, अमूमन यानी मैक्सिमम, यानी कि पिचानवे छियानवे परसेंट कह सकते हैं, कायम गिरह कभी अपना बुरा असर नहीं देता, क्योंकि उसमें कोई शामिल नहीं होता। कायम गिरह जैसा भी बैठा है वो अपनी ताकत के साथ बैठा है, उसमें किसी की मिक्सिंग नहीं है, उसको कोई गिरह देख नहीं रहा है, उसमें कोई शामिल नहीं है, कोई भी उसमें शामिल नहीं है। सबसे ज्यादा जरूरी, कायम गिरह में कोई शामिल ही नहीं है, यानी कि वो जैसा असर देगा अपना वैसा असर देगा और अमूमन उसका असर अच्छा होगा। कायम इसलिए बोलते हैं कायम गिरह, और कोई भी कायम हो सकता है। अब जहाँ मिक्सिंग की बात आती है वो होती है साथी गिरह। साथी गिरह का मतलब है किसी भी गिरह के पक्के घर में कोई गिरह बैठ गया, वो उसका साथी गिरह हो गया। मित्र भी हो सकता है, शत्रु भी हो सकता है, उसका असर जरूर आएगा। जैसे कि एक उदाहरण, मैं अपने ऑफिस में बैठा हूँ और मेरे घर में इस समय कोई हानि हो जाए, कोई नुकसान हो जाए, या मेरा दुश्मन मेरे घर में आ जाए, तो मैं डिस्टर्ब हो जाऊँगा। घर से फोन आएगा, भाई तेरे को पीटने के लिए कोई आया है, एकदम अपसेट हो जाऊँगा। और कोई मेरा मित्र, मेरा रिश्तेदार, मेरा प्रेमवत संबंधी आ जाए और घर से फोन आए कि मुझे पता चले, फोन आने का मतलब सिंपल है कि मुझे पता चले, तो मैं खुश हो जाऊँगा। साथी गिरह को इस प्रकार से समझिए, क्योंकि उसके घर पे कोई बैठा है, वो उसका मित्र शत्रु कुछ भी हो सकता है। साथी गिरह, इन चीजों को देखिए। पापी गिरह, तो पापी गिरह से यहाँ पे दो पॉइंट हो जाते हैं। एक है पाप जो कि राहु केतु है, और एक है पापी। पापी में राहु केतु शनि तीनों इकट्ठे हो जाते हैं, यानी कि शनि का राहु या केतु के साथ संबंध स्थापित हो जाना। फिर पापी, पापियों का टोला। और इसके बाद आता है बुध। इसके जलवे ही अलग हैं। अगर बुध को देखोगे सबसे ज्यादा घरों में ये अपना मंदा असर देता है। दो में राजयोग है तो बाप को उड़ा दे, यानी कि बृहस्पति को। चार में राजयोग है तो चंद्रमा को उड़ा दे, यानी कि माता दादी वगैरह को।
और सुन लीजिए, बुध अपने खुद के घर तीन काल पुरुष कुंडली के अनुसार, वैसे काल पुरुष का शब्द ये इस्तेमाल नहीं है लाल किताब में कहीं भी, पूरी लाल किताब को पढ़ लीजिए, उनतालीस से लेकर बावन तक की आखिरी किताब, काल पुरुष कहीं नहीं लिखा। लेकिन ये हम लोग सिखाने के नाम पे आते हैं तो आप लोगों को एक उदाहरण देने के लिए कि काल पुरुष कुंडली की गणना हमेशा खाना नंबर एक में मेष राशि मान के की जाती है, तो खाना नंबर तीन में काल पुरुष कुंडली के अनुसार मिथुन राशि है। अपने ही घर में अच्छा नहीं है। ये तीन ग्रह मिलेंगे आपको जो अपने ही घर में अच्छे नहीं है। राहु केतु अपने ही घर, केतु का छह, राहु का बारह, और ये उल्टे पलट जाएं जब वन एटी डिग्री पे, बारह का राहु जो मालिक है वो छह में ऊंच है, और छह का मालिक जो केतु है वो बारह में ऊंच है, उसका अपना पक्का घर है। और बुध तीसरा ग्रह है जो अपने ही घर तीन में अमूमन मंदा, अमूमन अमूमन की बात है तो फिर नब्बे छियानवे परसेंट समझिए। उसका कारण भी क्या है, लाल किताब का एक सिद्धांत है कि बुध तीन का सोया है या जागा है, ये देखिए, अच्छी बात है, लेकिन बुध सोया हुआ भी डिस्टरबेंस कर देता है। ये सूत्र को भी समझिए, और ये सब सूत्र लिखने लायक हैं। बुध तीन का हो और उसका किसी भी प्रकार से राहु केतु से संबंध बन जाए तो आप चौंतीस साल तक उसकी बुराई नहीं देखेंगे, फिर उसकी बुराई आपको राहु और केतु की मुश्तरका उम्र या फिर केतु की आखिरी अड़तालीस साल तक मिलेगी, आखिरी अड़तालीस साल तक संबंध बन जाए, <clears throat> राहु या केतु से संबंध हो जाए तो मिनिमम पैंतालीस तो है, अड़तालीस भी हो सकती है। बुध तीसरे घर में होते हुए, और सुन लीजिए, लाल किताब कहती है कि बुध तीन नौ और ग्यारह खाली, यानी कि बुध सोया है तो बुराई नहीं होगी, लेकिन मैंने बोला बुराई होगी। कारण, बुध तीन के बिल्कुल सामने सौ परसेंट दृष्टि वाला संबंध नौवें घर से है, बृहस्पति के घर से। और सुन लीजिए, ये जितनी भी दुनिया जहान है ये बुध और बृहस्पति के झगड़े से ही चल रही है। हमारे शादी ब्याह, हमारे जन्म, हमारी मृत्यु, हमारी संतान, हमारे व्यापार, हमारा घर, हमारा परिवार, हमारा ये सब कुछ जो भी है, इसमें बुध और बृहस्पति का ही झगड़ा है। बुध तीन के समय बृहस्पति और बुध का झगड़ा कुदरती रूप से खड़ा हो जाता है, चाहे नौवां घर सोया हो, ये कुदरती रूप से हो जाता है। इस बात को ध्यान करिएगा। यानी कि सोया हुआ बुध भी तीन में बृहस्पति यानी कि बाप दादा, जद्दी जमीन जायदाद, बाप दादा के हालात पे बुरा असर डाल सकता है।
राहु, केतु और बुध, ये तीन ग्रह ऐसे हैं जो अपने घरों में ही मंदा असर दे देते हैं। अब सुन लीजिए, काल पुरुष कुंडली के अनुसार बुध, और समझ लीजिए कि छठा घर बुध का अपना ही है राशि के अनुसार, लेकिन मैं बोलूँगा कि छठा घर बुध का ऊंच का घर है, बुध का ऊंच का घर है छठा, जहाँ कन्या राशि आती है काल पुरुष कुंडली के अनुसार। और अपने घर में बुध अगर मंदा हो जाए तो चौंतीसवें साल में मंगल बद का असर देता है। चौंतीसवें साल में मंगल बद का असर देता है। बुध छह में, अब अन्य विधाओं के विद्वान कह देंगे भैया कि अपनी राशि का ग्रह है, अपने घर में बैठा है, और ये भी कह देंगे क्योंकि ऊंच का होता है कन्या राशि पे खाना <clears throat> छह पे, तो वो बदी ढूंढ ही नहीं पाएँगे, उसकी मक्कारी ढूंढ ही नहीं पाएँगे जो वो जलजला पैदा कर देता है। इसलिए किसी भी ग्रह को देखते हुए, ये बातें मैं क्यों कह रहा हूं इसको समझिए, किसी भी ग्रह को देखते हुए भूल के भी जब तक उसकी नेकी और बदी के सारे सिम्टम ना परख लो अन्य घरों में बैठे हुए ग्रहों के अनुसार, यानी कि बुध से किस किस का कंसर्न हो रहा है, तब तक नेक और मंदा मत बोल देना। अब अन्य विधाओं वाले बुध की महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा कुछ भी देखें, लेकिन लाल किताब कहती है बुध की अपनी उम्र चौंतीसवां साल, चौंतीसवें साल में बुध छह मंदा होगा तो मंगलवत का असर दे देगा। सिंपल सा लॉ है, अपने ही घर में। और फिर बुध के मंदे के तीन, आठ, नौ, बारह और कभी कभी ग्यारह, बारह में से पाँच घरों में अमूमन बुध मंदा होता है, पाँच घरों, और बाकी घरों में भी, और इन पाँच घरों में जहाँ मंदा बताया है यहाँ भी कंडीशन होती है, ये ध्यान करिए। कोई भी ऊंच देख के ऊंच नहीं है, नीच देख के नीच नहीं है। आपको लगता है क्या कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसके जीवन में किसी अन्य का प्रभाव ना हो? हमें पता नहीं होता। हमारे जीवन पे हमारे माता पिता, हमारे परिवार, इसको भी छोड़िए, जो आज हमारे बुजुर्ग हैं नहीं उनका भी असर होता है हमारे जीवन पे, हमारी दिनचर्या पे, हमारे रहन सहन पे, हमारे खान पान पे, हजारों वर्षों पुराना। और फिर आज हमारे ऊपर हमारे बच्चों का, हमारे माता पिता का, भाई बंधु, पत्नी, सबका असर होता है। इसको ऐसे समझ लीजिए। ग्रहों को मैं ये बार बार ये बात कहता हूँ क्योंकि <clears throat> इस समय में सबसे बड़ी मनगढ़ंत <clears throat> कहानी यही चल रही है।
कि बृहस्पति कर्क का ऊंच का है। अरे भाई बृहस्पति कर्क पे बैठा है, बृहस्पति के खाना नंबर दो में राहु बैठ जाए, अब बोलो ऊंच का रहेगा? बृहस्पति के चार में ऊंच का बैठा है, बृहस्पति के खाना नंबर नौ में बुध बैठ जाए, बताओ बृहस्पति ऊंच का रहेगा क्या? तो ये देखना सबसे पहले बंद कर दीजिए। सबसे बड़ी समस्या ये है, ऊंच और नीच हकीकत में बोलूं ये सिर्फ एक छलावा है, ऐसा होता ही नहीं है डायरेक्ट सिर्फ घर या राशि में बैठने से नहीं। और मैं ये बार बार कम से कम दो महीने से ये सूत्र बार बार आप लोगों के दिमाग में डालना चाह रहा हूं, इसलिए ये बात कह रहा हूं। और इसीलिए अपने ही घर में राहु मंदा हो सकता है बारह में, अपने ही घर में केतु बारह में मंदा हो सकता है, अपने ही घर खाना नंबर तीन में बुध कहाँ बुराई दे सकता है, अपने ही घर खाना नंबर छह में जहाँ ऊंच का है बुध चौंतीसवें साल में मंदा होगा तो क्या कर सकता है। बात को समझ लो। और फिर उदाहरण दे दिया कि बृहस्पति चार में ऊंच होगा, नौ में बिठा दो बुध को, ले लो उसकी ऊंचाई के कितने फल मिलते हैं। अब बिठा दो दो में, बृहस्पति के घर दो में राहु, ले लो उसके कितने अच्छे फल मिलते हैं, नहीं मिलेंगे। बात को समझो, संभावना ही नहीं है। तो इसलिए इस भ्रांति को सबसे पहले तोड़ना चाहता हूं और लगभग हर तीसरी क्लास में मैं ये बोलता हूं आपको नए नए उदाहरण के साथ। <clears throat> तो भैया कुंडली देखते समय इन सब सूत्रों के साथ साथी गिरे, पापी गिरे, और पापी गिरों पे इसलिए भी बोला है, कायम गिरे है ना, दोस्त गिरे, दुश्मन गिरे, दृष्टियों के संबंध, ये सब देखो। लेकिन पापी गिरे पे आके मैंने लंबा चौड़ा क्यों बोला? पापी गिरों का एक सगुफा है, इनका उपाय करने के बाद भी इन पे भरोसा मत करना। राहु शनि केतु पापी, तब शनि पापी ना हो तो किया जा सकता है, ध्यान कर लेना। लेकिन शनि पापी है तो शनि राहु केतु और बुध, इन चार ग्रहों का कभी भरोसा मत करना उपाय करने के बाद भी। अनुभव मेरा ये कहता है, किताब में ये शब्द नहीं मिलेगा, इसलिए बोल रहा हूं पापी गिरह पे थोड़ा ज्यादा। उसके अलावा ये सब देखने के बाद मुश्तरका गिरों के हालात समझ लो, यानी कि इकट्ठे दो या तीन गिरह, दो या तीन गिरह इकट्ठे को समझो, और दो या तीन गिरों से संबंधित जो सूत्र हैं वो इतने खतरनाक स्तर के हैं, आप सोच के हैरान रह जाओगे। दो गिरह या तीन गिरह या चार गिरह, कोई भी एक सूत्र कहता है कि शुक्र को, उदाहरण समझिएगा, शुक्र को कोई तंग कर रहा हो, परेशान कर रहा हो और किसी तरीके से शनि से संबंध स्थापित हो जाए तो शनि शुक्र को बचा लेगा। उदाहरण, शनि तीसरे घर में, राहु और शुक्र बारहवें घर में। राहु शुक्र बारहवें घर की पहले नियम आपको बता देता हूं, स्क्रीन शेयर करके बता देता हूं, आसान हो जाएगा। राहु और शुक्र इकट्ठे बैठे हों किसी टेबे में और वो खास तौर से अगर खाना नंबर बारह में बैठ जाए तो किताब कहती है कि गृहस्थ उजड़ जाए, चरित्रहीनता आ जाए पति पत्नी के बीच में, मार पिटाई झगड़े फसाद जैसे हालात हो जाए। बात को समझना, इतना मंदा योग है। लेकिन खाना नंबर तीन में अगर, क्योंकि बारह और तीन का भी एक संबंध है, इसको समझिएगा आप उदाहरण के साथ। राहु और शुक्र बारह में और तीन में शनि। राहु शुक्र हो सिर्फ बारहवें घर में, इक्कीसवें साल से पहले या इक्कीसवें साल में शादी हो जाए, गृहस्थ उजड़ जाए किसी भी कारण से, और बड़ी बड़ी बुराइयां हो सकता है कि ऐसा व्यक्ति विधुर और ऐसी स्त्री विधवा जीवन तक जिए, यहां तक हो सकती है ये बुराई बड़ा स्तर पे। लेकिन जब शनि तीसरे में होगा तो ये मदद दे देगा इस तरीके से। अब इसमें एक और उदाहरण दे देता हूं। मान लीजिए, ये देखिए, वो बारह और तीन का संबंध है, उसमें ये ध्यान करना पड़ेगा बारहवें घर में चाहे कितने भी ग्रह हो जाएं, लेकिन तीन में अकेला शनि हो, अकेला ग्रह हो तभी अच्छा होता है। अगर शनि के साथ, ये भी नियम समझ लीजिए जब बात हो रही है, मान लीजिए मंगल और शनि खाना नंबर तीन में है, या मान लीजिए सूरज भी, कोई भी एक से ज्यादा ग्रह हो जाए तो बारह और तीन के बीच में फिर झगड़े फसाद का संबंध बन जाएगा। अपनी अपनी उम्र म्याद में ये एक दूसरे को खराब करेंगे। ऐसे ये भी ध्यान करिए, छोटा सा सूत्र था तो इसलिए मैंने कहा कि ये भी खोल देता हूं। अब जो मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं उसको समझो। अब उदाहरण ये देखिए, राहु शुक्र। अब बताइए, जब मैंने बारह और तीन का एक संबंध है, उससे भी मैंने शुक्र को बचाया, क्या अब शुक्र बचेगा?
बताइए, क्योंकि मैंने बात की है सीधी, कोई घुमा फिरा के बात नहीं की है। बात को समझिए, एक भी शब्द नहीं घुमाया है। राहुल शर्मा, सचिन कौशिक, अरे इतनी बेशर्माई मत रखो, बोल दिया करो।
बचना चाहिए सर, दृष्टि पड़ रही है सर।
है?
बचना चाहिए सर, शनि की दृष्टि पड़ रही है यहाँ पे भी।
शुक्र को बचा लेगा नहीं बचाएगा?
बचा लेगा सर।
बस ये समझ लो, देखो कैसा योग होता है। अब, अब दूसरी बात, यहाँ तो ये एक ही शब्द बोला जाएगा कि शुक्र को बचा लेगा, मेरी बात समझना। लेकिन अगर मैं बोलूं, यहाँ एक ही शब्द था बचा लेगा, लेकिन अब समझिए दृष्टियों के संबंध को समझिए, वहाँ एक ही शब्द था बचा लेगा। अब बताइए अब क्या बन गया, देखिए फर्क देखिए, एक ग्रह हटते ही या एक ग्रह जुड़ते ही तीसरे घर में एक से ज्यादा ग्रह होते बदलाव आ गया। शुक्र के साथ राहु था तो शनि ने देखा तो बचा लिया, ओनली बचा लिया, ध्यान करिए सिर्फ बचा लिया एक शब्द बोला गया। लेकिन अब क्या होगा सचिन कौशिक, यहाँ परिवर्तन हो जाएगा। यहाँ जी
पैसों के लिए अच्छा है सर।
शनि।
पैसों के लिए अच्छा है शनि।
पैसों के लिए अच्छा, गृहस्थ के लिए अच्छा, पति पत्नी के हर प्रकार के सुखों के लिए अच्छा, गृहस्थ छोड़ दो सभी सुखों के लिए अच्छा, आर्थिक हालात के लिए अच्छा, मौज मस्ती के लिए अच्छा। ऐसे पति पत्नी राजी खुशी घूमेंगे फिरेंगे ऐश करेंगे, एक दूसरे के प्रति भी उनमें सम्मान होगा, मान होगा, ध्यान होगा एक दूसरे का। बात को समझो, और भरपूर पैसा होगा। ग्रह बदलने के साथ परिवर्तन आ गए, जबकि शुक्र खाना नंबर ग्यारह में कोई अच्छा थोड़ी ना है। नो, शुक्र खाना नंबर ग्यारह में कोई अच्छा नहीं है। ऐसा व्यक्ति अपना बीरज कतरा कतरा करके खराब कर देता है, लेकिन ये संबंध अच्छा हो गया। बात को समझो। अब हर ग्रह का किसी भी ग्रह के साथ कोई ना कोई संबंध बने बिना फाइनल नहीं हो सकता, चाहे वो कोई भी ज्योतिष विधा हो। और यही चीजें अन्य विधाओं में बताने वालों की शॉर्टेज आ गई है। और झूठ क्या बोलूं, लाल किताबी भी कितने भी नामी गिरामी टीचर हैं, इन चीजों पे खुल के चर्चा करने वाले हालात उनके भी नहीं है। इसमें कोई अहंकार वाली बात नहीं है, दुखी मन से कह रहा हूं मैं, कोई इस चीज से खुश नहीं हूं। मैं तो चाहता था कि कंपटीशन पैदा हो, अच्छा रहेगा, लेकिन कोई कंपटीशन वाली बात ही नहीं है। हाँ अभिजीत चौधरी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, बोलिए।
सर यहाँ पे जब शुक्र अकेला ग्यारहवें में था तब मंगल को तो हम तीसरे में ला सकते थे ना सर?
हाँ ला सकते हैं, अच्छा है, बिल्कुल ला सकते हैं। मंगल भी शुक्र को मदद दे देता है, बिल्कुल ये सत्य है, किताब में ऐसा बोला गया है जो आप बोल रहे हैं ऐसा ही है।
हम्म, ठीक।
अब इसी में एक दो नियम और समझाता हूं। मान लीजिए ये, अब ये समझिए, देखिए दो ग्रहों के योग से क्या-क्या फर्क आ जाते हैं। आपको ये बताना चाह रहा हूं, गुरु और चंद्र, बताइए कितना शानदार योग है खाना नंबर नौ में, बहुत शानदार योग, हकीकत ये बता रहा हूं, बहुत शानदार योग है। बुध, या मैं यहां पे राहु लिख देता हूं, ये मैं या लिख दिया है, दो दो बार लिखना पड़ेगा, समय खराब होता है, इसलिए जितना समय बचे, कोई भी एक हो, राहु या चंद्र, कोई भी एक हो, दोनों की बात ही नहीं कर रहा। अब देखिए एकदम फर्क आ जाएगा। अब गुरु चंद्र बहुत शानदार योग है, लेकिन यहां फर्क क्या आया? तो लाल किताब कहती है कि गुरु चंद्र इकट्ठे हो, यानी कि मुश्तरका हो, और दुश्मन देखे तो वो ही तबाह हो जाएगा। अब समझिए, यानी कि राहु देखे गुरु चंद्र को तो राहु तबाह, बुध देखे गुरु चंद्र को तो बुध तबाह। अब इनके फलादेश किस तरीके से आएंगे? मान लीजिए एक उदाहरण, मैं तो हमेशा अपने ऊपर ही बोलता हूं, हो या ना हो मेरे टेबे में, हजारों <laughs> ऐसे नियम अपने टेबे में बोल चुका हूं अभी तक। गुरु चंद्र को राहु देखे तो राहु मेरा नाना भी है, हो सकता है कि मैं राहु का कारोबार करता हूं, इलेक्ट्रॉनिक्स का, इलेक्ट्रिकल्स का, राहु मेरी ससुराल भी है। बात को समझिए। ऐसे कौन बर्बाद हुआ? जो देखे दुश्मन वो, ऐसे फलादेश निकालने का। बुध मान लीजिए राहु है ही नहीं मेरे टेबे में, तीन में अकेला बुध तीन में पड़ा है, वो दुश्मन है गुरु का भी चंद्र का भी। बुध से संबंधित मेरा व्यापार हो सकता है, मेरे कामकाज हो सकते हैं, मेरी बेटी है, मेरी बहन है, मेरी बुआ है, मेरी भतीजी है, बुध तीन भतीजी का भी कारण बनता है, वो तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए। और गलती से मैं शेयर बाजार, सट्टा बाजार, कमोडिटी जैसे कारोबार कर लूं, ट्रेडिंग कर लूं, वो व्यापार पिट जाए, लुट जाए और मैं बिल्कुल बर्बाद हो जाऊँ। लेकिन बड़े बड़े विद्वान सिर्फ यही देखते रहेंगे कि भैया गुरु चंद्र बहुत अच्छा है, गुरु चंद्र बहुत अच्छा है। अरे भाई ये संबंध बन गया, अब गुरु चंद्र का कोई फल ही नहीं रहा। गुरु चंद्र जो दे रहे थे वो दूसरा गिरे जो बुध चंद्र को देख रहा था उसने बर्बादी कर दी, सब पलट गया। मामूली सा पॉइंट है और बहुत आसान सा पॉइंट है। लेकिन अब इसी में देखिए, अब देखिए इनका परिवर्तन देखिएगा। मान लीजिए, ये इसलिए बता रहा हूं कि समझिए, गुरु चंद्र मान लो तीन में है, पांच में भी लिख देता हूं उदाहरण, एक सेकेंड, और ये गुरु चंद्र पे ही बोल रहा हूं, ये भी ध्यान करिए, ये कुछ स्पेशल कंडीशन है। चलिए मैं तो चार में भी बिठा देता हूं, हो सकता है चार में बैठे हो। अब समझिए, मैंने खाना नंबर तीन, खाना नंबर चार और खाना नंबर पांच में बिठा दिए। अब देखिए, हो सकता है गुरु चंद्र तीन में हो और राहु ग्यारह हो, या फिर राहु, राहु छोड़ दो बुध बना देते हैं भैया, दोनों बुध हो या बुध हो, क्योंकि बुध चंद्र की दृष्टियों के सामने रख दिया है मैंने। या मान लीजिए कि राहु नौ में हो। अब बताइए, अब एकदम चेंजिंग हो जाएगी, आपको ये मेहनत करनी पड़ेगी। अब बताइए, इसमें कोई बोलेगा? कोई बोलना चाहता है? हैंड रेज कर दीजिए। देखिए परिवर्तन, और जबकि गुरु चंद्र तीन में, चार में, पांच में, तीनों जगह अच्छा है। गुरु चंद्र बारहवें घर में भी अच्छा असर दे देता है। हाँ, बारहवें घर में मकड़ियों के जाले ज्यादा हो जाते हैं, वो साफ करता रहे व्यक्ति, क्योंकि चंद्रमा बारहवें घर में अच्छा नहीं होता, इसलिए गुरु चंद्र खाना नंबर छह में भी अमूमन अच्छा फल दे देता है। हाँ, पिता के सुखों में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, माता के सुखों में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, लेकिन ओवरऑल फिर भी बहुत अच्छा ही होगा। बात को समझिए, गुरु चंद्र इकट्ठे होकर खाना नंबर आठ में भी कोई बड़ी विपदा नहीं देते हैं, लेकिन विपदा कहां आएगी? जब कंडीशन बदलेगी। अब देखिए, पहले गुरु चंद्र को उसके दुश्मन देख रहे थे, वो बर्बाद हो रहे थे, खुद दुश्मन। लेकिन अब गुरु चंद्र ने राहु को देखा, गुरु चंद्र ने बुध को देखा, गुरु चंद्र ने फिर राहु को देखा। अब ये गुरु चंद्र यानी कि ऐसे व्यक्ति के माता पिता खुद बर्बाद हो जाएंगे। देखिए फर्क, गुरु और चंद्र से संबंधित कामकाज, गुरु और चंद्र से संबंधित वस्तुएं, सोना भी हो सकता है, चांदी भी हो सकती है, सोना चांदी दोनों गुरु चंद्र की है लाल किताब के अनुसार। अब गुरु चंद्र माता पिता भी हमारे गुरु चंद्र है, हमारे दादा दादी भी गुरु और चंद्र ही है। बात को समझिए। तो इस तरीके की स्पेशल कंडीशन होती है। कितने भी नियम कानून रट्टा मार लो, ग्रामर कितनी भी समझ लो, उसके बाद कुछ खास कंडीशन होती है। और देखिए कुछ खास कंडीशन बता देता हूं और अच्छा योग बना के दूंगा, उसको बिगाड़ दूंगा। कैसे बिगड़ेगा? गुरु और मून, मैं माफ करना, शनि और चंद्रमा खाना नंबर नौ में ये योग अमूमन अच्छा होता है। शनि चंद्र खाना नंबर तीन, खाना नंबर दो और खाना नंबर नौ, जिसमें नौ और दो में तो बहुत बढ़िया होता है, तीन में भी अमूमन ज्यादा मंदा नहीं होता है, दो में और नौ में तो होता ही लगभग बढ़िया है अमूमन, तीन में थोड़ा कम लाभदायक हो सकता है, इसलिए मैंने अच्छी कंडीशन रख दी। लेकिन अब जो बात बता रहा हूं ये समझिए, बुध तीन बैठ गया तो अब यहाँ पे बुध तीन का जो नियम है कि नौ ग्यारह खाली भरे, वो भूल जाइए, यहाँ पे नियम बदल जाएगा। बात को समझिए। या मान लीजिए, चलिए बुध को भी हटा देता हूं भाई, नीचे भी नौ में भी बिठा रखा है ना, तो मैं यहाँ रख देता हूं, ये लीजिए। अब बोलिए, अब तो मैंने मंगल बिठा दिया, ताकतवर गिरे। अब बोलिए, आप सोच रहे होंगे कि वहाँ दुश्मन वाली बात थी, तो देखिए शनि और बुध में कोई दुश्मनी नहीं है, बुध और चंद्रमा में है, मंगल और चंद्रमा की भी मित्रता है। अब ये बिठा दिया मैंने, और शनि चंद्र इकट्ठे हों, या फिर शनि के साथ एक और भी ग्रह होता है, शनि के साथ चंद्रमा, यानी कि शनि के साथ स्त्री ग्रह, या फिर शनि के साथ दूसरा स्त्री ग्रह चंद्रमा के अलावा है शुक्र। ये लीजिए, इस नियम को समझ लीजिए, शनि के साथ शुक्र हो चाहे शनि के साथ चंद्र हो, कोई भी हो, और इनको कोई भी ग्रह देखे, और यहाँ कंडीशन मित्र और शत्रु की भी नहीं है, वो ग्रह जो देखेगा शनि को किसी भी स्त्री ग्रह के साथ, स्त्री ग्रह दो ही हैं, तो इसलिए मैंने ताकत घर ग्रह मंगल रख दिया, बुध अपने घर का ही, जो कि शनि का मित्र है वो ही रख दिया। अब बुध के रिश्तेदार और मंगल के रिश्तेदार बर्बाद हो जाएंगे, और खास तौर से अपनी आल औलाद और अपने गृहस्थ तक पे मंदा असर आ जाएगा। देखिए, इसलिए मैं बार बार चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूं कि खाना नंबर एक का बृहस्पति बारह तक, शनि खाना नंबर एक से बारह तक, मंगल एक से बारह तक, भैया कुछ नहीं पल्ले पड़ेगा, आप ज्योतिष को बदनाम कर देंगे। हाँ या ना का कॉन्सेप्ट जो अन्य विधाओं में हमेशा रहता है वही लाल किताब में आ जाएगा। मैं इसीलिए कहता हूं प्योर लाल किताब पे गौर करिए, प्योर लाल किताब, मैं प्योर लाल किताब ही दूंगा, अधूरी नहीं दूंगा, इसीलिए कहता हूं ये बात। लो तो पूरा लो, प्योर लो, किसी भी विद्या से संबंधित, उस विद्या के साथ छल कपट मत करो, क्योंकि किसी भी विद्या के साथ छल कपट एक पाप की श्रेणी में आता है। किसी भी विद्या में कुछ अपनी मनगढ़ंत बातें मत जोड़ो, मिलाओ मत, मेहनत करो। तो फल गणना से पहले ग्रहों के इस तरीके के खास हालात, खास कंडीशन, इनको भी जांचो परखो। और दूसरी बात बता दूं कि मैं किताब पढ़ाना नहीं हूं, किताब पढ़ाने बैठूंगा मैं पांच साल में भी पूरी किताब नहीं पढ़ा पाऊंगा, संभव ही नहीं है। किताब आप पढ़िए, जिन लोगों के पास किताबें हैं वो अपनी किताबें पढ़ें, नहीं है और बिल्कुल नए हैं तो पंडित सुमत प्रसाद की पुरानी वाली किताब, पंडित रामेश्वर शास्त्री की किताब, पंडित कृष्ण अशांत जी की किताब, और अगर आप अच्छा खासा समय दे चुके हैं तो लाल किताब उन्नीस सौ इकतालीस का गुटका करीब चार सौ पेज का है, सस्ती सी कीमत का है, तीन सौ रुपये मात्र लगभग। और आप बड़े स्तर पे बढ़िया मेहनत करने के लायक अपने आप को समझते हैं तो उन्नीस सौ बावन किताब पढ़ो, और फिर उनतालीस से लेके बावन तक की सभी किताबें पांच एडिशन है, छह किताबों के रूप में बोले लो। और इन किताबों में मैं यही कहता हूं, मेरा भाई कोई कमीशन नहीं है, ये किताबें अच्छी हैं, ये बेणी माधव गोस्वामी द्वारा उर्दू से हिंदी में लिप्यांतर की हुई ले लो। बाकियों में पेज सिस्टम तरीके से नहीं कहा गया है, इसलिए जिन पे भी किताबें नहीं है किताबें ले लो, क्योंकि मैं बार बार कहता हूं मैं किताब के सूत्र खोलता हूं, मैं किताब पढ़ाता नहीं हूं। अगर मैं पेज नंबर माफी के साथ कहता हूं, किताब में ग्यारह सौ तिहत्तर पेज है उन्नीस सौ बावन में, अगर मैं वही किताब सिर्फ उन्नीस सौ बावन की ग्यारह सौ तिहत्तर पेज पढ़ाने बैठ गया तो मैं दो ढाई तीन घंटे सिर्फ दो तीन लाइन पे बोलता हूं, अठारह बीस लाइन है, तो मुझे एक एक पेज पे बोलने में, क्योंकि मैं तो उदाहरण दे के समझाता हूं, एक एक पेज पे बोलने में मेरे को चाहिएंगे बीस बीस घंटे, और जितना ये सालों का बखेड़ा हो जाएगा ना इतने पैसे कोई आसानी से दे पाएगा और ना मैं इतना टाइम दे पाऊंगा। मैं तो हर महीने पंद्रह क्लास, बारह क्लास, बीस क्लास के छोटे छोटे बैच बनाता हूं और किताब को खोलता हूं। आप लोग जैसे ही पढ़ेंगे किताब को, मुझे सुनने के बाद किताब खोल के बैठ जाइए, नोट्स बनाइए मेरे भी, आपको समझ में आएगा। बहुत से लोगों की डिमांड होती है पीडीएफ, भैया पीडीएफ से कुछ नहीं मिलता, पीडीएफ हमेशा अधूरा रखने के लिए दिए जाते हैं। जो आपको पूरा पढ़ाना चाहता है वो सिर्फ किताब के लिए आकर्षित करेगा। असली किताब है लाल किताब की, और विधाओं में हो या ना हो, इस बात को समझ लीजिए। फिर लाल किताब में देखने के लिए सबसे जरूरी चीज होती है जन्म लगन के अलावा वर्षफल। और यहां यह भी बता दूं कि वर्षफल कहने का कोई ऐसा मतलब नहीं है कि वर्षफल से ही उसी साल के हालात खुल के आएंगे, नहीं। वर्षफल एक आसान रास्ता है। जो लोग अच्छी मेहनत कर चुके हैं, अच्छा समय दे चुके हैं, वो जन्म कुंडली यानी कि सिर्फ लगन को देख के ही हर साल के पूरे, और साल को छोड़िए, उस साल के बारह महीने उसको भी छोड़िए, बारह महीने को भी तोड़ के हफ्ता तक भी चले जाते हैं। मैं चला जाता हूं, मतलब वर्षफल बनाए बिना भी हम पूरा फलादेश कर देते हैं। लेकिन आप लोग नए हैं, आप लोगों से गुजारिश है वर्षफल पे गौर करिए। लेकिन जैसे जैसे आप पकते जाएंगे, तो जैसे मैंने कहा, ये अहंकार बस नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ अनुभवजन्य है। <coughs> लेकिन शुरुआत वर्षफल से करिए और वर्षफल के साथ साथ पैंतीस साल चक्र पे काम करिए। पैंतीस साल चक्र से संबंधित जो जरूरी जानकारी है वो सारी अभी कुछ समय के बाद ही, एक दो क्लास के बाद आप लोगों को दे दूंगा। तो वर्षफल पे गौर, गौर करना होगा, क्योंकि वर्षफल में आपको फायदा क्या मिलता है नेचुरल वे में। वर्षफल को घुमाए बिना सूरज के गोचर जो एट प्रेजेंट में संक्रांति पे होता है उससे भी लाभ मिल जाता है। मैं उससे भी लाभ ले लेता हूं, किताब में लिखा है, उसके अलावा भी कई तरीके हैं। तो वर्षफल पे फिर ऐसे ही गौर करेंगे। और सबसे बड़ी बात है, जब ये भी चीजें मैं आप लोगों को खोल देता हूं और जिन लोगों को किताब पढ़ने में दिक्कत है वो लोग खास तौर से लिख लें। जब हम बात करते हैं कि कुंडली देखने के लिए जरूरी सूत्र हैं, उनमें पक्के घर होते हैं एक, क्योंकि पक्के घर के माध्यम से ही साथी घर मिलते हैं। जैसे कि मैं एक उदाहरण दे के बता देता हूं। बृहस्पति मान लीजिए दसवें घर में बैठा हुआ है, तो बृहस्पति के पक्के घर हो गए दो, नौ, ग्यारह, इस तरीके से। इनमें जो भी गिरह बैठ जाएगा वो बृहस्पति का साथी गिरह बन जाएगा। इसलिए ये चीज भी जरूरी है। जब पक्के घरों की बात आती है तो बृहस्पति के लिए दो, नौ, ग्यारह।
किताब में खोलिए, नहीं तो नोट करिए। सूरज के लिए एक, चंद्र के लिए चार, शुक्र के लिए सात, मंगल के लिए तीन और आठ, बुध के लिए सात, शनिचर के लिए आठ, दस, शनिचर के लिए पक्के घर आठ और दस, राहु के लिए पक्का घर बारह, केतु के लिए पक्का घर छह। और जब घर का गिरह, ये भी एक कॉन्सेप्ट है और ये कैसे काम करता है, आपने यहाँ पे गौर दिया होगा, मैंने पक्के घर की बात की है, तब मैंने बुध को सातवां घर दिया है, छह या तीन नहीं दिया है। समझिए बात को, तीन दिया है पक्का घर मंगल को। सोचिए, ये चीजें आपको दिमाग लगा के खोलनी पड़ेगी। बुध को पक्का घर सात दिया है और शुक्र को भी पक्का घर सात दिया है। और लेकिन जब मैं बोलता हूँ काल पुरुष कुंडली में खाना नंबर दो में शुक्र की राशि है, तो शुक्र और बृहस्पति का दोनों का अधिकार है खाना नंबर दो पे, नो डाउट। लेकिन जब पक्का घर वाली साथी गिरह ढूँढने की बात आएगी तो शुक्र के घर सात का बड़ा दबदबा होगा, दो का उतना बड़ा दबदबा नहीं होगा। फिर आता है घर का गिरह। अब घर के गिरह को समझिएगा। बृहस्पति खाना नंबर बारह, बृहस्पति की ही अपनी राशि है मीन, लेकिन खाना नंबर बारह बृहस्पति वहाँ के लिए घर का गिरह है। अब मैंने बुध को पक्का घर सात तो दे दिया, लेकिन बुध साथ में घर का गिरह है, शुक्र ने उसे अधिकार दिए मेरे घर में, तू राज कर। शुक्र ने, शुक्र की राशि है। तो ये चीजें बहुत गौर से करिएगा। घर का ग्रह बृहस्पति खाना नंबर बारह में। अब देखिए सूरज के लिए मैंने खाना नंबर एक बोला था पक्का घर, और पाँच के लिए बोलता हूँ घर का ग्रह सूरज पाँच घर का ग्रह, और चंद्र चार को मैंने बोला पक्का घर भी और घर का ग्रह भी, चंद्र चार। शुक्र सातवें में भी घर का ग्रह, शुक्र खाना नंबर दो में भी घर का ग्रह। अब समझिए, मंगल खाना नंबर एक में भी घर का ग्रह, मंगल आठ में भी घर का ग्रह। लेकिन जब मैंने पक्के घर की बात की थी तो शनि को भी खाना नंबर आठ का पक्का माना था और मंगल को भी आठ का पक्का माना, और घर का ग्रह भी मैंने मंगल को माना आठ में। सोचिए, और बुध तीन घर का ग्रह, शनि दस और ग्यारह दोनों घर के ग्रह। और जब शनि के पक्के घर की बात की थी तो शनि आठ और दस पक्के घर बोले थे, और घर के ग्रह की बात की तो शनि दस और ग्यारह दोनों में पक्के ग्रह की, पक्के घर की बात कर रहा हूँ, घर के ग्रह की बात कर रहा हूँ। ये भी सोचिए, बहुत मामूली मामूली अंतर है और ये प्रैक्टिस से ही क्लियर होगा। फिर आ जाओ साहब राशिफल। अब राशिफल के कॉन्सेप्ट में कुछ नए लोग हैं, उनको दिक्कत हो जाएगी। राशिफल का मतलब है कि सीधा ग्रह का उपाय किया जा सकता है। ग्रह फल का जब मैंने बोला तो इसका मतलब ये है, इसका तात्पर्य ये है कि बृहस्पति दो में बैठा हो तो सीधा उपाय ना करें, बृहस्पति नौ में बैठा हो तो बृहस्पति का सीधा उपाय ना करें, बृहस्पति खाना नंबर ग्यारह में बैठा हो तो उसका सीधा उपाय ना करें, चंद्र खाना नंबर चार में बैठा हो तो सीधा उपाय ना करें, शुक्र खाना नंबर सात में बैठा हो तो उसका सीधा उपाय ना करें। इस तरीके से था वो पक्के घर की। और घर के ग्रह में भी यही चीज लागू हो जाती है कि इनका सीधा डायरेक्ट उपाय ना किया जाए, दिक्कत हो सकती है। फिर आ जाते हैं राशिफल पे। राशिफल का सीधा उपाय किया जा सकता है। राशिफल बृहस्पति खाना नंबर छह, बृहस्पति खाना नंबर सात, सूरज खाना नंबर छह, सूरज खाना नंबर सात, चंद्रमा खाना नंबर सात, शुक्र खाना नंबर चार, मंगल खाना नंबर छह और चार, बुध खाना नंबर दस, शनि खाना नंबर तीन में है ग्रह फल का, लेकिन कुछ हालात में रुपए पैसे के लिए राशिफल के रूप में उसका उपाय किया जा सकता है। शनि खाना नंबर छह राशिफल का, शनि खाना नंबर नौ भी राशिफल का, राहु खाना नंबर एक राशिफल, राहु खाना नंबर सात राशिफल, केतु खाना नंबर चार और दस दोनों में राशिफल। पक्के घर, घर का ग्रह और राशिफल। अब आ जाओ साहब ग्रह फल का, कि इनका सीधा उपाय करना दिक्कत दे देगा। बृहस्पति खाना नंबर पांच और नौ, मंगल खाना नंबर एक, इनका सीधा उपाय कभी मत करिएगा। इनका सीधा उपाय करने से जो मतलब है, मसनूई का इस्तेमाल करिए, किसी तीसरे ग्रह का इस्तेमाल, किसी दूसरे ग्रह का इस्तेमाल करिए। सीधा उपाय करने में ग्रह ज्योतिषी तक पे अटैक कर देता है। कल ही हमारे ग्रुप में एक व्यक्ति ने लिखा कि मैं जब भी शनिचर का उपाय किसी क्लाइंट को बताता हूं, उनका बृहस्पति, उनका शनिचर खाना नंबर दस का था, तो मुझे नुकसान होता है। एक्चुअली वो दस के शनि का भी उपाय करा देते होंगे, आठ के शनि का भी उपाय करा देते होंगे, तीन के शनि का भी करा देते होंगे, तो वो जातक को तो नुकसान है, ज्योतिषी तक पे भी चोट आ सकती है। और एक बड़ी बात, बिल्कुल नीच के ग्रह का उपाय करवाना भी नुकसान दे जाता है। अब ये सूत्र मैं आपको बताता हूं, बुध बारहवें घर में हो तो क्या उपाय बताया जाता है। चलिए, बोलिए,
सर बृहस्पति या शनि को तीन में कायम करे या दो में कायम करे बृहस्पति।
कर सकते हैं, वो एक मदद हो जाती है दो या तीन से बृहस्पति और शनि की।
और नाग छेदन।
लेकिन और बताओ, एक खास उपाय किताब में लिखा है, आप गौर करिए,
मटका जल प्रवाह।
किताब को गौर से पढ़िए। मटका खाना नंबर बारह की आसिया है क्या? कोरा घड़ा, कोरा घड़ा कहाँ की आसिया है? वस्तु आसी,
जली हुई मिट्टी या आठवें घर का है।
अरे जली मिट्टी की बात थोड़ी ना हो रही है, आठवें की कहाँ से हो गया? घड़े की बनावट बुध की। अब मैं जो कहना चाह रहा हूँ, किताब को समझने की दिमाग खोलिए। बुध बारहवें घर में प्योर नीच का है और पंडित रूपचंद जोशी ने कोरा घड़ा लिखा है, जल प्रवाह कर दीजिए। और जो अभी अभिजीत ने बोला खाना नंबर दो या तीन से बृहस्पति या शनि के माध्यम से, वो तो खाली घरों का उपयोग है। अगर दो या तीन खाली हो तो वहाँ शनि या बृहस्पति को पटक दीजिए, और खाली नहीं है तो क्या करोगे? फिर तो घड़ा बहाओगे भाई। और सुन लीजिए, घड़ा बुध की ही चीज है, ये सत्य है।
हाँ।
लेकिन पंडित जी ने लिखा कोरा घड़ा, और सबसे बड़ी बात, बुध के लिए ही कोरा घड़ा बहा देना बुध के जहर को धो देगा। आपने किताब को ध्यान से पढ़ा होता तो एक झटके में बात निकलती। कोरा घड़ा किस घर के बुध की आसिया है, किस घर से संबंधित, बारहवें घर की नहीं है। और बोलो, खाना नंबर चार की आसिया है। अब बोलो, पंडित जी ने जो सीधा उपाय नीच के ग्रह का भी ना कराया,
तो लोहे का लोहे का छल्ला बोला है बेजोड़।
सब कुछ बोला है, लेकिन मैं जो समझाना चाह रहा हूँ उसको समझने की कोशिश करिए। मैं जो समझाना चाह रहा हूँ, मैं तो तीन और दो के शनि बृहस्पति को भी मैंने मना नहीं किया,
गुरुजी फिर नाग छेदन का उपाय कैसे काम आता है?
नाग छेदन के लिए भी मना नहीं किया, बेजोड़ छल्ले के लिए भी मना नहीं किया, और मैं उपाय तक नहीं अटका, मैं कुछ सूत्र देना चाह रहा हूँ, थोड़ा दिमाग को खोलिए। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ग्रह फल के ग्रह का एक तो सीधा उपाय नहीं होता, थोड़ा विस्तार दीजिए, खोपड़ी खोल के सुनिए, बहुत बहुत अलग शब्द बोल रहा हूँ, आप बहुत छोटी चीज पे अटक गए। मैं कहना चाह रहा हूँ कि नीच के ग्रह का भी सीधा उपाय नहीं कराया जाता, और आप शनि के छल्ले की बात कह रहे हैं तो वो बुध की चीज क्या है उसमें? गोलाई, लोहा किसका है बोलिए? लोहा किसका है बोलिए? शनि का है ना।
नीच के ग्रह का सीधा उपाय नहीं कराया जाता, ये कह रहा हूं।
सर एक्सक्यूज मी, ये रेणु हम
थोड़ा और सोचिए।
हम सर, सर एक मिनट, ये रेणुका जी का खुला हुआ है माइक, वहां से बच्चों की आवाज आ रही है।
रेणुका जी नजर ही नहीं आ रही मुझे, आपको नजर आ रही है, क्या बात है?
नहीं, अब अभी कर दिया, बंद किया उन्होंने अभी।
हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, देख लिया।
सॉरी सर।
मैं जो कहना चाह रहा हूं उसकी बात को समझो कि सीधा तो उपाय नहीं करवाया ना मेरे भाई।
सर ये सर ये घड़ा कच्चा मिट्टी का होता है या पक्का मिट्टी का होता है सर?
कच्ची मिट्टी का। ये क्वेश्चन सारे बाद में ले लेना, जो मैं पूछ रहा हूं उसके जवाब दीजिए, अभी बीच में ऐसे मत पूछिए। जो मैं कहना चाह रहा हूं उसके मर्म को समझो। घड़ा खाना नंबर चार की आसिया है, यानी कि पंडित रूपचंद जोशी ने बारह का बुध सीधा चार में ले आए, राजयोग बना दिया। और आप कहते हैं लोहे का बेजोड़ छल्ला, तो वहां शनि का उपयोग कर लिया। बात को समझो, सीधा उपाय नहीं लिखा गया है कहीं भी, ये तो कुछ उदाहरण दे रहा हूं मैं। अच्छा चलिए, बुध नौ में हो तो क्या बोला गया उपाय बताइए त्यागी जी, बुध नौ में क्या उपाय बोला गया है,
लाल रंग की गोली।
क्यों बोली गई है साहब बताइए, बताइए।
लाल रंग
मंगल की सहायता ली है।
शनि की सहायता और बुद्धि बोला है दोनों।
वहां चंद्र का उपाय किए, चंद्र ढाक के पत्ते का, चंद्र का लिए ना।
नहीं, मैं तो लोहे की गोली पे अटकूंगा, पहले लोहे की गोली पे ही अटकूंगा। मंगल की मदद ली बुध की गोलाई पे, शनि के साथ मिला के। अब नियम समझना आप, बुध जब इस नियम को समझो, मैं तो नियम खोलने के काम करता हूं। बुध का जहर दो ग्रहों पे नहीं चढ़ता है, कहीं भी बैठे हो बुध महाराज, चाहे बारहवें में हो, चाहे नौवें में हो, चाहे आठवें में हो, सूरज और शनि पे बुध का जहर नहीं चढ़ता। सूत्र समझो। तो पंडित जी ने क्या किया, बुध की गोलाई तो ले ली, लेकिन उसमें शनि को इन्वॉल्व किया, यानी कि बुध का जहर निकल जाए, बह जाए, बर्बाद हो जाए, और फिर लाल पेंट कर दिया। अब आप मुझे ये बताइए, मंगल और बुध मिलके बनता क्या है, बोलिए। देखिए, सीधा उपाय नहीं किया गया है।
सर यहाँ पे शनि बनता है सर, राहु स्वभाव का।
नौवें घर में अब क्या बिठा दिया पंडित जी ने, जो बुध था वो क्या बन गया,
वो शनि बन गया।
शनि बन गया। मैं ये विस्तार देना चाह रहा हूं, ऐसे नीच के ग्रह का डायरेक्ट उपाय पंडित रूपचंद जोशी साहब ने भी नहीं लिखे हैं, हमें ये समझना होगा।
उन्होंने दूसरे ग्रहों की मदद। अब ये देखिए, ये मसनूई की सहायता है या नहीं है? उपाय आप भी किताब में पढ़ के ऐसे कैसे करवा रहे हो?
हाँ सर।
मसनूई का मतलब बनावटी, बनावटी ग्रह का निर्माण कर दिया बुध मंगल। अब आप यहाँ पे कुछ लोग सोचेंगे कि नौवें घर में बुध है तो आँगन में या मकान के मरकज में पंडित जी ने तो नहीं रखवाया। अरे भाई, जहाँ बुध टेबे में बैठा है उस बुध की गोलाई में ही लाल पेंट करवा दिया, यानी कि बुध जहाँ बैठा है वहीं सीधा असर, मंगल का लाल पेंट, और बुध का जहर भी शनि से धुलवा दिया, यानी कि मंगल को कोई हानि ना हो जाए। सोचो उस बंदे के दिमाग को, ये सीधे उपाय नहीं है, मैं यही कहना चाह रहा हूँ। इसी इन उपायों के लॉजिक को समझ जाएँगे ना आप तो आपके लिए आसान हो जाएगा। मैं ये चाहता हूँ कि इनके लॉजिक को समझें। इस तरीके से पंडित जी ने नीच के ग्रह के उपाय नहीं लिखे और ग्रह फल में भी सीधे उपाय नहीं, वहाँ पे बनावटी ग्रहों का उपयोग करने में ही लाभ मिलेगा। पूनम भारद्वाज जी।
हाँ जी हाँ जी भैया।
जी बहन जी, क्या समझ आया अब ये? ये बुध बारह में, बारहवें घर में पंडित जी ने सीधा उपाय लिखवाया है नीच का या नौवें में?
न- नहीं नहीं, वो तो वहाँ पे शनि की मदद ले ली, वहाँ पे तो एक तरह से चौथे घर का हाँ राजयोग बनाया ही है उसने तो।
हम्म? ले लिया। और कच्चे घड़े का अगर हम कोरे घड़े की बात करें तो वो तो खाना नंबर चार की आसिया है। मतलब पंडित जी ने, आप गौर करिए, सीधा नीच के ग्रह का उपाय कोई नहीं करवाया है।
हाँ जी।
बात समझ जाइए।
हाँ जी।
तो हम क्यों करवा देते हैं? तो जो मैं उदाहरण दे रहा था कि एक दो दिन पहले ही कल परसों ग्रुप में एक शनि जिनका अच्छा बैठा हुआ था, वो कह रहे हैं मैं उपाय कराता हूँ तो गड़बड़ हो जाती है। तो भैया नीच के ग्रह का उपाय डायरेक्ट उसी ग्रह की अकेले की वस्तु से करवाएँगे तो जातक का लाभ भी नहीं और और ज्योतिषी की भी बाजा बच जाएगा, लंका लग जाएगी। नियम बहुत ज्यादा साइंटिस्ट साइंटिफिक तरीके से लिखे गए हैं, तर्कपूर्ण है, ये समझना पड़ेगा आपको। फिर साहब ग्रह फल की ही बात अधूरी रह गई। बृहस्पति पाँच में, नौ में, मंगल एक में, सूरज पाँच में, शनि तीन में, कुछ हिस्सा ग्रह फल का है, कुछ हिस्सा राशिफल का है, मैंने पहले ही बोल दिया। मंगल खाना नंबर एक आठ में ग्रह फल का है, चंद्रमा खाना नंबर चार में ग्रह फल का है, बुध और केतु खाना नंबर छह में ग्रह फल के हैं।
खाना नंबर छह में ग्रह फल के हैं। अब आप यहाँ पे दिमाग लगा के बताइए, केतु खाना नंबर छह में मंदिर में केले रखने का बता दिया है, केला सिर्फ केतु का है क्या?
गुरु बोलते हैं ना।
नहीं, बृहस्पति से मिला हुआ है।
हम्म।
बृहस्पति केतु इकट्ठे का है, बात को समझो। और मंदिर में रखवाने का लिखा गया है किताब में, यह भी ध्यान करिए, मंदिर में धर्म स्थान बृहस्पति के स्थान पे, ये भी सूत्र समझ लीजिए। केतु छठे घर में डायरेक्ट नीच का है, तीसरे घर में डायरेक्ट नीच का है। अब लाल किताबियों ने क्या इजाद किया, मंदिर में लिखवाने का पंडित जी ने लिख दिया। लाल किताबियों ने क्या इजाद किया आप उसको समझना। तीसरे घर का या छठे घर का केतु होता है, नीच मंदा माना गया, फालतू की टेंशन और भटकाव दे देता है। किताबियों ने मालूम क्या किया, केले मंदिर के बाहर या मंदिर में, मंदिर में दे भी सकते हैं, रख सकते हैं, मतलब देने का मतलब रख सकते हैं, या रास्ते चलते लोगों को बांट दीजिए। अब यहाँ पे ध्यान करिए, चलते हुए लोग किसके होते हैं, चलते फिरते लोग किसके होते हैं?
केतु
केतु के।
केतु को क्या दिया गया? बृहस्पति। केतु, बृहस्पति जो है <clears throat> जो केले में इन्वॉल्व है, नियम समझिए, उपाय का नियम। बृहस्पति चलते फिरते जो केतु है उनको जाके केले में प्रोटीन, मिनरल, फाइबर जो भी कुछ होता है, कैल्शियम भी होता है, <clears throat> मैग्नीशियम भी होता है, मतलब उसमें ऊर्जा का संबंध है, एनर्जी का संबंध है। किसको मदद दी? केतु को, और केतु को केतु मिला दिया। ऐसे सोचिए, <clears throat> हर चीज का एक तर्कपूर्ण आधार है। किताब में एक भी शब्द मैं इसीलिए कहता हूं फालतू नहीं है। हम लोग बहुत से पेज या बहुत सी लाइनें छोड़ देते हैं, ये गलती करते हैं। शुक्र सातवें घर में ग्रह फल का, शनिचर खाना नंबर दस में गया, <clears throat> दस और ग्यारह में ग्रह फल का, बृहस्पति ग्यारह में भी ग्रह फल का, राहु बारह में ग्रह फल का। राहु और केतु दोनों दूसरे घर में ग्रह फल के, डायरेक्ट उपाय नहीं करना चाहिए।
बृहस्पति चार में ऊंच का है, सूरज एक में ऊंच का है, चंद्र दो में ऊंच का है, शुक्र बारह में ऊंच का है, मंगल खाना नंबर दस में ऊंच का है, बुध छह में ऊंच का है, शनिचर सात में ऊंच का है, राहु तीन और छह में ऊंच का है, केतु नौ और बारह में ऊंच का है। नीच की जब बात आ जाती है, बृहस्पति दस में और ग्यारह में, लगभग नीच का ही है ग्यारहवें में भी, अमूमन ग्यारह में, लेकिन दस में तो है ही। सूरज सात में नीच का है, चंद्रमा आठ घर में नीच का है, शुक्र छह में नीच का है, मंगल चार में नीच का है, बुध बारह में नीच का है, शनि एक में नीच का है। अब शनि एक एक पे आके भी वही मामला अटक जाता है कि खाना नंबर चार में शुक्र का दुश्मन नहीं होना चाहिए और शनिचर का दुश्मन नहीं होना चाहिए। और सात और दस में भी यही हालात आ जाते हैं कि शनि का दुश्मन ना हो, बेशक राहु केतु चार दस में बैठ जाएं। बात को समझो। राहु तीन और नौ में, राहु नौ और बारह में नीच का है, केतु तीन और छह में नीच का है। तो ये जो डायरेक्ट घरों के नीच हैं गिरे। अब यहाँ पे एक सूत्र, शुक्र खाना नंबर छह में नीच का है, लेकिन ऐसे भी कारण बैठ जाते हैं कि केतु खाना नंबर बारह का असर दे देता है। खाना नंबर दो में मंगल या बृहस्पति बैठ जाए शुक्र छह के समय, जो कि नीच का मैंने बोल दिया, तो बृहस्पति शुक्र नीच का होगा क्या? बोलिए कोई।
एक बार फिर से बोलेंगे सर?
राहु दो शुक्र छह, अब बोलिए। मंगल दो शुक्र छह, अब बोलिए। बृहस्पति दो शुक्र छह, अब बोलिए।
हाँ, यहाँ पे अच्छा रहेगा शुक्र सर, क्योंकि दूसरा घर भरा हुआ है।
राहु दो शुक्र छह में अच्छा रहेगा बुरा रहेगा?
अच्छा रहेगा सर।
राहु तो शुक्र के लिए खराब रहेगा।
बृहस्पति या मंगल दो में हो शुक्र छह के समय तो शुक्र के अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। राहु दो के समय तो शुक्र छह बहुत ज्यादा मंदा हो जाएगा। अब देखिए, एक तो शुक्र छह नीच का, लेकिन राहु दो तो महानीच हो जाएगा।
हाँ।
ऐसे समझ। बृहस्पति और शुक्र में कोई अच्छे योग तो नहीं है, मतलब मित्रवत संबंध तो नहीं है बृहस्पति और शुक्र में, लेकिन बृहस्पति दो होगा तो शुक्र छह को भी सुधार लेगा। बृहस्पति और मंगल अगर दो में हो जाए तो शुक्र के अच्छे फल मिल जाते हैं। खाना नंबर छह में नीचे होते हुए तो कंडीशन काम करती है, ग्रह कंडीशन, किस ग्रह से किसका संबंध है ये समझिए। इसी में कुछ और सूत्र दे देता हूं आपको।
सूरज बारहवें घर में हो, सूत्र को समझिए, सूरज बारहवें घर में हो तो किताब में लिखा है, आप गुटके में खोल के देखेंगे मसनूई, क्यों बोला गया ये? और सुन लीजिए, राहु या शनिचर के काम कर बैठे ऐसा व्यक्ति जिसका सूरज बारहवें घर में हो तो बहुत मंदा योग बनता है। आप अब आप घर और ग्रह के संबंध को समझने की कोशिश करिए। खाना नंबर बारह में घर का ग्रह बृहस्पति और बारह घर पक्का किसका बोला मैंने? राहु का। और राहु के ही अपने मित्र शनि के, जो कि सूरज का दुश्मन भी है, और शनि तो राहु केतु का मालिक है, राहु केतु तो एजेंट है। सूरज बारह बारहवें घर वाला जातक राहु या शनि के कारोबार कर ले तो बर्बाद हो जाएगा। फिर एक शब्द मैंने बोला, सूरज बारहवें घर में मसनूई यानी कि बनावटी है। तो आप, आपको मैं बार बार क्यों कह रहा हूं ये सब कि गुटखा पे अभी कुछ समय पहले बोला गुटखा भी पढ़िए, गुटखे में कुछ ऐसी चीजें मिलेंगी जो बावन में भी नहीं है। सूरज बारहवें घर का हो तो मसनूई का मतलब ये है कि मसनूई यानी कि वो बनावटी सूरज है, उस पे कहीं ना कहीं से सूरज का, राहु का इफेक्ट है, पक्के घर का है राहु, तो भैया उसको बनावटी सूरज के रूप में बहा सकते हैं, यानी कि सूरज बारहवें घर में हो ऐसा व्यक्ति बनावटी सूरज की वस्तु यानी कि आसिया गुड़ या गेहूं से भी उपाय कर सकता है। मसनूई शब्दों को पकड़ना, लाल किताबी एक भी शब्द को अधूरा नहीं छोड़ेगा। और सुन लीजिए, सूरज बारहवें घर में मंदे असर का हो जाए तो दिमागी खराबियां दे देता है, जबकि दिमागी खराबियों का ताल्लुक सूरज से नहीं है। अगर आप बीमारियों में देखेंगे, दिमागी खराबियों का ताल्लुक राहु, चंद्र और बुध से है, सूरज से नहीं है। ये स्पेशल सूत्र है लाल किताब के, और सब तो मैं बता भी नहीं सकता, मैं तो आपको बार-बार धक्का दे रहा हूं कि किताब की तरफ जाइए। सूरज बारहवें घर में मंदा हो तो दिमागी खराबियों के हालात पैदा कर देता है। अब बोलिए, ऐसे समझना पड़ेगा। अब अच्छा और मंदा कैसे होगा वो तो सारे नियम कानून ही समझने पड़ेंगे। राहु दसवें सक्की और राहु ग्यारहवें घर में नीलम, राहु दसवें घर में सक्की, यानी कि उसका फायदा लिया जा सकता है, सक्की है। अब जहाँ सक्की बोल दूँगा तो उसका उपाय किया जा सकता है। राहु खाना नंबर ग्यारह में नीलम, भैया राहु ग्यारहवें वाले के नीलम पत्थर, चाहे उसके लिए सारे जो दूसरी ज्योतिष विधाओं के नियम है लगा लो, राहु ग्यारह वाले को नीलम पहना के देख लो, बर्बाद होकर रोड पे खड़ा हो जाएगा, नंगा लुच्चा बर्बाद हो जाएगा, लंका जड़ जाएगी। मंगल शनि इकट्ठे हैं और वो व्यक्ति लाल पत्थर या माणिक कोई पहन ले, इतनी बड़ी बर्बादी पल्ले पड़ेगी। और जबकि सुन लीजिए, मंगल शनि मुश्तरका बृहस्पति के घरों में बैठे हों तो राजा बना देते हैं। और सुन लीजिए, लेकिन जैसे ही वो सूरज का लाल पत्थर या माणिक डालेगा, बर्बाद हो जाएगा। ये बातें क्यों बता रहा हूं कि आप लोग मेहनत करें, किसी की बुराई ना हो जाए, किसी का भविष्य, किसी का जीवन हमारे हाथ में होता है जब वो बंदा क्लाइंट बन के हमारे पास आता है और पैसे लेके बैठा होता है हमें देने के लिए। और बहुत से लोग तो ऐसे आते हैं जो बेचारे अपने परिवार में अपनी पत्नी, अपने बच्चों से, अपने भाई बंधु से और पड़ोसी से कई बार कर्जा लेके आए हुए होते हैं। हम ये गलतियां ना करते हैं कि सामने वाले का भविष्य उजड़ जाए। बृहस्पति सातवें घर में हकीकत में मसनूई होता है। बृहस्पति सातवें घर में हकीकत में मसनूई होता है। सूरज शुक्र मुश्तरका का इस असर देता है। पढ़िए गुटका। चंद्रमा छठे घर में अकेला बैठा हुआ हो, चंद्र ग्रहण का असर होगा। चंद्रमा बारहवें घर में बैठा हुआ हो अकेला, राहु चंद्र मुश्तरका का असर होगा। और साबित करने के लिए मैं बता देता हूं कि चंद्र छह के समय उस व्यक्ति के चंद्रमा के साथ साथ औलाद के सुखों पे भी दिक्कत हो जाता है। चंद्र ग्रहण में यानी कि चंद्र केतु में दोनों को ही नुकसान होता है, केतु को भी चंद्र को भी। और दूसरा सूत्र में बोला चंद्र बारह के समय राहु के साथ मुश्तरका मान के एक बार फलादेश करके देख लीजिए उसके जीवन में, और उसका बुध भी मंदा होता है, और राहु चंद्र इकट्ठे हो जाएँ तो बुध मंदा होता है। समझिए बात को। किताब बड़े साइंटिफिक तरीके से लिखी गई है, गौर करिए। बृहस्पति खाना नंबर दो, ऐसा व्यक्ति मेहमान नवाजी करता रहे, आनंद आ जाएगा।
घर आए गए लोगों को प्यार से, इज्जत से, सम्मान से बिठाए। और सुन लीजिए, शुक्र खाना नंबर दो भी गाय स्थान है और बृहस्पति खाना नंबर दो भी गाय स्थान है, मतलब गाय पालने का स्थान हमेशा लाभदायक होगा। बृहस्पति दो में बैठ जाए या शुक्र दो में बैठ जाए, सूत्र समझो, ये जोड़ना आपको पड़ेगा अपनी कॉमन सेंस। बृहस्पति खाना नंबर दो प्योर चना दाल है। जैसे मैंने बोला बुध खाना नंबर चार कोरा घड़ा है, वैसे ही बृहस्पति खाना नंबर दो चना दाल है, प्योर चने की दाल मंदिर में रखवाने का कारण समझिए कि बृहस्पति खाना नंबर दो का चना दाल है, यानी कि बृहस्पति खाना नंबर दो का असर दे दे, इसलिए चना दाल मंदिर में रखवाई जाती है। सूत्र को समझो। अब एक सूत्र मैं हमेशा बोलता हूं कि चलता फिरता साधु, रोड गली में मोहल्ले में घूमता हुआ साधु केतु, गद्दी नसीन साधु बृहस्पति। लेकिन बृहस्पति खाना नंबर एक का भी चलता हुआ साधु है। कुछ शब्द कई कई ग्रहों पे मैच करते हैं, लेकिन वो ग्रह किस घर में बैठा है। बृहस्पति खाना नंबर सात में घूमता साधु, बृहस्पति खाना नंबर एक में चलता साधु। इसके अलावा किसी और घर में बृहस्पति घूमता या चलता हुआ साधु नहीं है। सूत्र को समझो। और सुन लो, बृहस्पति खाना नंबर एक में पेशानी, जबकि पेशानी माथा खाना नंबर दो, खाना नंबर दो पेशानी, लेकिन बृहस्पति खाना नंबर एक में बैठ जाए तो पेशानी है। आप ध्यान से पढ़े होते तो एक मिनट में मुझे बोलते कि हाँ पेशानी। मैं बार बार आपको किताब की तरफ भेज रहा हूं, वो ही परिपूर्ण करेगी। मैं तो सिर्फ एक उंगली भर का इशारा हूं कि भैया ये कर लो बस। बृहस्पति खाना नंबर एक में होगा तो वो पेशानी पे असर दे रहा होगा, आपके माथे पे। बृहस्पति खाना नंबर एक में अगर नेक हालात का बैठा हो, माथा चौड़ा हो जाएगा। सूत्र को समझो, पेशानी चौड़ी हो जाएगी, माथा यानी कि पेशानी। लेकिन हमारे लोग क्या कि खाना नंबर दो पेशानी, नहीं भाई, ऐसी ही आसिया यानी कि वस्तुएं ग्रहों के पास अलग से भी हैं। जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूं, घूमता फिरता साधु केतु, गद्दी नसीन साधु बृहस्पति। लेकिन जब एक में बृहस्पति है तो चलता हुआ साधु है, ये भी ध्यान करिए। बृहस्पति जब सात में घर में है तो घूमता फिरता यानी कि आवारा साधु है। अब इस, इस शब्द को अब देखिए, मैं आपको शब्द की मर्यादा भी बता देता हूं। चलता साधु तो एक होता है कि चल रहा है, चलना किसी उद्देश्य के लिए होता है कि मुझे कहीं तक जाना है, या वो साधु मांग भी रहा है, भिक्षा पात्र लेके भी है, तो वो चल रहा है एक उद्देश्य के लिए। शब्द की मर्यादा को समझने की कोशिश करो। लाल किताबी बनने के लिए शब्दों की बहुत ज्यादा अहमियत होती है। आज मैं शब्दों को ही पकड़ रहा हूं, बेसिक बैच है, लेकिन आपको जो बताना चाह रहा हूं उसके थोड़ा गौर करिएगा। बृहस्पति साथ में घूमता फिरता यानी कि आवारा साधु। बृहस्पति साथ में नीच में हालात का होता है भाई। बृहस्पति खाना नंबर एक में नीच नहीं है, वो गद्दी पे बैठा हुआ है, क्योंकि खाना नंबर एक सिंहासन है, तो वो सिर्फ चलता एक उद्देश्य के लिए, उसकी कोशिश है कुछ करने की। लेकिन सातवें घर में वो आवारा यानी कि घूमता फिरता, यानी कि पगलाया हुआ, यानी कि मंदे हालात में, बुरे हालात में। शब्दों की मर्यादा को समझेंगे तो लाल किताब एकदम आपके सामने खुली किताब हो जाएगी। बृहस्पति सात में आवारा साधु, आवाराओं की तरह घूमना फिरना फालतू की। अब सोचिए बृहस्पति, अब देखिए वो चलता साधु एक उद्देश्य के लिए, साथ में मैं बोला घूमता फिरता यानी कि आवारा टाइप का साधु। अब बताइए बृहस्पति एक में होगा तो केतु को मदद देगा या नहीं देगा? और दूसरी बात, दोनों दो सवाल कर रहा हूं, दोनों के जवाब देना। बृहस्पति सातवें घर में होगा तो केतु को मदद दे पाएगा क्या? या बृहस्पति सात में होगा तो केतु भी मंदा असर देगा क्या? ऐसा है? हाँ बोलो अभिजीत, आप अनम्यूट हुए।
हाँ हाँ सर, बृहस्पति सातवें घर में होगा तो सर केतु केतु तो खराब माना जाएगा।
अब ये जो आवारापन है, ये फालतू का घूमना फिरना है, पांव के जो चक्कर है, ये किसके हैं? ये केतु के हैं, बृहस्पति के हैं?
केतु के है।
केतु के हैं। आप समझ में आ गई? और सही चाल, उद्देश्य पूर्ति, एक कार्य विशेष के लिए चलना, चलना, फर्क समझो, चलना और एक घूमना फिरना फालतू का आवारा टाइप, दोनों में बड़ा फर्क आ गया। और बृहस्पति एक में केतु को मदद देगा इस तरीके से देगा, राजा की गद्दी पे बैठा है
हाँ, यहाँ कुछ हद तक।
एक में तो देगा ही देगा, सात में नहीं दे पाएगा।
हाँ जी सर देगा।
तो समझिए आपको वहां चलना और यहां आवारापन, फर्क आ गया कितना। बस एक मामूली सी एक दो मात्रा इधर उधर, एक दो हर्फ इधर उधर हो जाए तो लाल किताब में उसका उद्देश्य बदल जाता है। बात को समझो। मैं बार बार आपको इसीलिए कहता हूं किताब को बड़े ध्यान से, एकदम, मैं तो साफ कहता हूं, मैं बिल्कुल नशे की हालत में काम करता हूं। मेरे घर वाले मेरे पास में बैठ के थाली लाके खड़े होते हैं ऐसे, और मुझे पता नहीं होता। मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको किताब की तरफ भेजना चाहता हूं और किताब <coughs> को समझना ही बता रहा हूं, ऐसे समझ लीजिए।
बृहस्पति खाना नंबर तीन में दुर्गा पूजा भी है और तालीम भी है। बृहस्पति खाना नंबर तीन में दुर्गा पूजा भी है और तालीम भी है, और तालीम का संबंध तो बृहस्पति खाना नंबर एक से भी है, ये भी सत्य है। बृहस्पति खाना नंबर एक से भी है। बृहस्पति नेक होगा तो व्यक्ति की पढ़ाई लिखाई अच्छी हो जाएगी, डिग्री ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन वगैरह की मिल जाएंगी, तो बृहस्पति अमूमन अच्छा असर दे रहा होगा। अब वही सूत्र तालीम एक से भी है, लेकिन तीन में बृहस्पति आए तो घर बदलते ही दुर्गा पूजा हो गया। तो बृहस्पति जब एक में था, जहां की मंगल की राशि है, सूरज का पक्का घर है खाना नंबर एक, तो बृहस्पति के सूरज और मंगल दोनों मित्र हैं, तो बृहस्पति को सूरज और मंगल की शरण में नहीं भेजा गया, लेकिन खाना नंबर तीन में आते ही बृहस्पति को तीन की राशि के मालिक यानी कि बुध यानी कि दुर्गा के शरण में भेज दिया, दुर्गा पूजा। सोचो सूत्र कहां जाके लगा है, ऐसे समझो। और तालीम तो बृहस्पति तीन में हो और वो व्यक्ति की तालीम अच्छी हो, पढ़ा लिखा अच्छा हो, आपको अगर कुछ ग्रह कंडीशन देखनी भी नहीं आती है, एक उदाहरण समझिएगा कि आपको ग्रह कंडीशन भी देखनी नहीं आती है, मान लीजिए, तो बुध तीन में और व्यक्ति की पढ़ाई लिखाई अच्छी है, तो गारंटी की बात है कि बृहस्पति तीन में हो, खाना नंबर तीन में, और व्यक्ति की पढ़ाई लिखाई अच्छी है, ग्रेजुएशन कर ली, पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली, तो समझ जाइए बृहस्पति इसका नेक असर दे रहा था। इस तरीके से समझने की कोशिश करिए। ये सूत्र ऐसे भी पकड़ सकते हैं आप कि किसी ग्रह की नेकी और बदी का अगर ज्यादा इल्म ना हो तो भी उनको आसानी से समझने में सहूलियत हो जाएगी। फिर बृहस्पति आठ में अफवाह और फकीर का दान। बृहस्पति खाना नंबर आठ में अफवाह भी लिखा है और फकीर का भी दान। अब समझिए यहाँ पे बृहस्पति खाना नंबर आठ में हो और उस व्यक्ति के खिलाफ अफवाहें फैल रही हो, अच्छी बुरी सच्ची झूठी कैसी भी, यानी कि बृहस्पति का मंदा असर होगा। तो आप अफवाहें जब सुने और बृहस्पति खाना नंबर आठ में हो, आपको बृहस्पति की नेकी बदी की कंडीशन ज्यादा देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बृहस्पति मंदा है। और फिर दूसरा शब्द है फकीर का दान।
यानी कि वो व्यक्ति अपना सब कुछ लुटा देने की क्षमता का मालिक हो जाए, दान पुण्य बड़े स्तर पे कर रहा है तो वो अच्छा होगा, इसलिए कर रहा है। सूत्र को समझिए, किताब में सारी चीजें लिखी हैं, कोई चीज अधूरी है ही नहीं। चलिए और समझिए, बृहस्पति खाना नंबर छह में हो, किताब में एक शब्द का इस्तेमाल है, मुफ्त खोरा, मुफ्त खोर। ये शब्द क्यों बोला गया? बृहस्पति खाना नंबर छह, मुफ्त खोर। केतु बृहस्पति की आसन है, गद्दी है आसन केतु, यानी कि बृहस्पति खाना नंबर छह में होगा, उस व्यक्ति के अंदर कुदरती रूप से ये आदत हो जाएगी। मुफ्तखोरी कब आती है? जब शरीर हराम पड़ जाता है, मेहनत करने की क्षमता, मेहनत करने की ताकत, या यूँ समझ लो कि मेहनत करने के कीड़े मर जाएँ तब, क्योंकि केतु वहाँ पे किसी ना किसी रूप से मदद कर देता है। केतु का अपना घर है, यानी उस व्यक्ति को खाने पीने को दिलाता रहेगा, रईस नहीं बना पाएगा, इतनी औकात तो है नहीं केतु की, लेकिन उसकी जीवनचर्या, खाना पीना सही टाइम पे अपना मिल जाएगा, नगद पैसे की बेशक दिक्कत बनी रहे, क्योंकि वहाँ पे केतु का अधिकार है, इसलिए। अब देखिए अगला शब्द, बृहस्पति खाना नंबर दस, सूखा पीपल। आप इसको उपाय में शामिल कर लीजिए। सूखा पीपल क्यों? क्योंकि नीच में, नीच का है खाना नंबर दस में बृहस्पति। सूखा पीपल लिख दिया पंडित जी ने। अरे भाई सूखा पीपल कोई बुरे हालत का पीपल हो, उसको हरा भरा कर लीजिए, बृहस्पति के असर सुधर जाएँगे। एक तो उपाय है तांबे के सिक्के बहा दो, वो भी सूत्र समझ लीजिए। बृहस्पति दस में हो, मसनी रूप से सूरज और शुक्र मुश्तरका यानी इकट्ठे का असर होता है बृहस्पति में, बनावटी रूप से। शुक्र खाना नंबर दस में चुस्ती चालाकी, क्योंकि शनि का घर है खाना नंबर दस। सूरज जब बृहस्पति में से सूरज निकालेंगे तो शुक्र बचेगा, बनावटी जो सूरज शुक्र है खाना नंबर दस में, शुक्र खाना नंबर दस में शनि के घर में बैठा हुआ अपना अच्छा असर दे जाएगा। यानी कि व्यक्ति में होशियारी, चंड चालाकी, छल कपट, यानी कि अपना गुजारा चलाने की, पैसा कमाने की क्वालिटी में सुधार हो जाएगा। इस तरीके से समझिए, एक ये सूत्र है। फिर दूसरा सूत्र आता है, सूखा पीपल लिखा है। अरे भाई कोई सूखे पीपल को हरा भरा कर दीजिए ना, जल चढ़ा के सेवा करके। किताब में उपाय बनाने के संक्षिप्त रूप में नियम कानून भी लिखे हैं, उन ग्रह से संबंधित वस्तुएं भी लिखी हैं। अब जैसे बृहस्पति सात में हो, मेंढक लिखा है, मेंढकों की सेवा करिए। बृहस्पति छह में हो, मुर्गा लिखा है, मुर्गों को दाना वगैरह डालते रहिए, गेहूँ डाल दीजिए, मक्का डाल दीजिए। ये लिखा हुआ है, उस शब्द को आप पढ़ के समझ ही नहीं पाते हैं कि क्या लिखा हुआ है। और सुन लीजिए, मुफ्तखोर में मैंने केतु की मदद कह दी, लेकिन यह भी लिखा है केतु का उपाय मददगार होगा बृहस्पति छह के समय। बात को समझो। और मैं आपसे एक और बात कह देता हूँ, बृहस्पति छह के समय केतु का उपाय मददगार होगा। केले मंदिर में रख दीजिए, उपाय हो गया। और बोलो। चने की दाल मंदिर में रख दीजिए, उपाय हो गया। और बोलो। कुत्ते की सेवा कर दीजिए, उपाय हो गया। और बोलो। गोल्डन एप्पल जो सेब होता है सुनहरे रंग का, बृहस्पति के रंग का, मंदिर में रख दीजिए, तब भी उपाय हो गया। केतु की मदद से होगा, अपने बुजुर्गों को केतु की चीजें दान में दे दीजिए। अपने बुजुर्गों के पांव, केतु के हैं पांव, पांव पे हाथ लगा लीजिए, उपाय हो गया। अरे उपाय बनाने के एक हजार तरीके हैं, बस दिमाग को विस्तार देना पड़ेगा, उपाय हो गया। अपने कुल ब्राह्मण के पांव हाथ लगा के आशीर्वाद लेते रहिए। कोई सफेद बालों वाला बुजुर्ग आदमी, चाहे आस पड़ोस का हो, दादा जैसी उम्र का, पांव हाथ लगा के आशीर्वाद, हो गया उपाय। भटकने की जरूरत ही नहीं है। आज नहीं तो कल लाभ हो जाएगा, सुधार हो जाएगा। किताब इतनी ज्यादा मुश्किल भी नहीं है, लेकिन क्या है कि हम लोग मुश्किल बना देते हैं, सोचते नहीं है इसलिए। फिर बृहस्पति दस, अब जैसे मैंने बोला कोई भी ग्रह कहीं ऊंच नहीं कहीं नीच नहीं, सब कंडीशन पे है। बृहस्पति दस का अगर हकीकत में ही नीच का ही असर दे रहा होगा, यानी कि मंदा ही होगा, तो व्यक्ति की तालीम चौपट हो जाएगी, यानी कि पढ़ाई लिखाई। अब यहाँ पे आप ये भी समझ सकते हैं कि बृहस्पति दस वाले की पढ़ाई पूछिए, भैया कितना पढ़ा लिखा है, आठवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं, बस, तो बृहस्पति मंदा है। एक तो नियम यह है कि बृहस्पति के लिए बृहस्पति के सारे घर देखें, दूसरे घरों की कंडीशन देखें, बृहस्पति किससे चोट खा रहा है, बृहस्पति किसको चोट मार रहा है, बात को समझो। अब ये सब देखने की भाई धीरे धीरे मेहनत करोगे तो ये कुब्बत अपने आप आ जाएगी, लेकिन जब तक नहीं आ रही है तब तक इस तरीके से। पढ़ाई लिखाई कितनी है जी आपकी? <coughs> बृहस्पति एक में हो, तीन में हो, दस में हो, सभी घरों, सभी घरों में इनमें एक तीन दस में बिल्कुल फाइनल। पढ़ाई लिखाई चौपट तो बृहस्पति मंदा, सारे नियम कानून से। ये पूछो। अब देखिए सूरज खाना नंबर एक, सूरज खाना नंबर एक में लिखा हुआ है दिन का वक्त, यानी कि ऐसा व्यक्ति अपने जीवन की तरक्की और ऊंचाई करने वाले जो भी काम, व्यापार, व्यवसाय वगैरह कर रहा है, वो दिन में करे, सूरज के सामने करे और वो कामयाब हो जाएगा आसानी से। और अगर वो मान लीजिए सूरज खाना नंबर एक वाला व्यक्ति नाइट ड्यूटी करता है कहीं, तो समझ जाइए कि वो सूरज नेक फल का ना होगा। लेकिन अगर वो सारे काम अपने दिन में करता है, सूरज उदय से लेके सूरज के अस्त तक वो सारे काम छोड़ के, कभी-कभी तो नेचुरल हर आदमी करता है, बात को समझिए, लेकिन उसका रूटीन जो है वो दिन में ही सूरज के उदय के साथ शुरू होता है, सूरज के अस्त के साथ वो अपने कामकाज को निपटा दे। सूरज खाना नंबर एक का अमूमन अच्छा असर दे रहा होगा। और रात को करता है तो दिन का सूरज है, रात का शनिचर है, बात को समझो। तो वहां भी कहा गया है शनिचर खाना नंबर छह में हो तो वो व्यक्ति रात को काम करे शनिचर के समय में, बात को समझो। अब देखिए इसी सूत्र को दूसरे तरीके से देता हूं। सूरज खाना नंबर सात, व्यक्ति दिन में स्त्री प्रसंग करे, मतलब पति पत्नी एक हो, दिक्कत हो गई। अब किताब में तो ये शब्द बोल दिया कि सूरज खाना नंबर सात शुक्र के घर, यानी कि शुक्र सूरज वहां नीच का है, लेकिन शुक्र का तो साथी गिरे है ना भाई, शुक्र का घर है सात, तो साथी गिरह का मतलब यहाँ एक तौर पे इस तरीके से भी आएगा, सूरज और शुक्र इकट्ठे का असर मिल रहा होगा, उसके घर में बैठा है। सूरज आग का गोला शुक्र को जलाएगा ही जलाएगा, सेहत, आपसी लड़ाई झगड़े, मनमुटाव, वैमनस्य, झगड़े फसाद, तलाक तक मामला पहुंच जाएगा। लेकिन रात को शनि के वक्त में अगर स्त्री प्रसंग वाले हालात हो, पति पत्नी का मिलन हो, तो शुक्र को शनि मदद दे देगा, तो ऐसी कोई आफत ना आएगी। किताब के सूत्रों को समझिए।
तो वहाँ सब नेक हो गया। अब दूसरी बात बोलता हूँ, बृहस्पति खाना नंबर सात, किताब में ये नहीं लिखा। बृहस्पति खाना नंबर सात, किताब में सिर्फ़ गुटके में ये लिखा है मसनूई। मसनूई का मतलब सूरज और बृहस्पति। बृहस्पति सात वाला पति पत्नी का मिलन अगर दिन में हो तो क्या हाल होगा, अब बोलिए। मामला हो गया पेचीदा। किताब में मसनूई लिख दिया, सूरज बारह में मसनूई लिखा, बृहस्पति सात में भी मसनूई लिखा। अब मसनूई जहाँ लिखा है तो सूरज के लिए बुध और शुक्र मुश्तरका, और बृहस्पति के लिए जहाँ मसनूई लिखा है तो सूरज और शुक्र मुश्तरका माने जाएँगे। और सुन लीजिए, जो गिरे, अब इसमें मसनूई का एक और कॉन्सेप्ट काम करेगा। जब बारहवें घर में सूरज हो तो दिमागी खराबियाँ भी बोला था, अब मसनूई भी बोला। बुध बारहवें घर में क्या करता है? जातक के साथ दिमागी खराबियाँ करता है। एक तो सूत्र मैंने दे दिया कि सूरज राहु के घर में पहले बोल दिया, अब एक नया कॉन्सेप्ट ध्यान आ गया, इसको समझ लो। बारहवां घर खोपड़ी, बारहवां घर आकाश, बुध का आकाश, खोपड़ी भी बुध की। सूरज बारहवें में मंदा हो गया तो सिर्फ़ सूरज को ही वहाँ से क्यों हटाना, जहाँ मसनूई शब्द इस्तेमाल किया है। बुध को हटा दो, कौन बचेगा? शुक्र बारहवें घर में। कोरे घड़े बहा दो, कोरे घड़े नहीं बहा सकते, हींग बहा दो, हींग भी बुध की चीज़ है। अमूमन जब कोरा घड़ा बहाने की बात आती है तो बड़े घड़े लिए जाते हैं, और अमूमन बड़े बड़े घड़े घड़े कच्चे मिलते नहीं है आसानी से, मिल जाते हैं, महँगे मिलते हैं, हमेशा मिल भी नहीं सकते। खास तौर से चौमासे के समय तो चार पाँच महीने बन, बनते भी नहीं है, ये तो मिलते नहीं है। और दूसरी बात है, हम लोग गुड़गांव जैसे शहर में रहते हैं, यहाँ पे मतलब दिल्ली एनसीआर के आसपास या बड़े बड़े सिटी में कुम्हार बनाने वाले हैं भी नहीं, गाँव देहात क्षेत्रों में ज्यादा है, तो हम लोगों को दिक्कत आती है। मेरी बात समझिए, कोरे घड़े ना बहा पाए तो हींग बहा दे, वही काम करेगी जो घड़ा कर रहा है। हींग भी बुध की आसिया है, यानी कि वस्तु। अब सूरज बारहवें घर में हो, मसनूई लिखा है, तो वहाँ बुध को बहा सकते हैं राजीव वर्मा जी या नहीं?
सर दोबारा बोलना सो मैं समझ नहीं पाया।
सूरज बारहवें घर में मसनूई लिखा है, सूरज के मसनूई क्या है?
नहीं पता था।
चलो कोई बात नहीं।
शुक्र बुध।
सूर्य बुध
सूरज के मसनूई क्या है?
शुक्र बुध है गुरु।
बुध और शुक्र है।
शुक्र बुध शुक्र बुध।
बारहवें घर में कौन अच्छा है कौन मंदा है?
शुक्र अच्छा गुरु जी, बुध को बांधना अच्छा।
तो बुध को बहा दो, कोरे घड़े में बहा दो, हींग के रूप में बहा दो, क्या बचा? शुक्र, ऊंच का सर दे देगा। अब बृहस्पति पे आ जाओ, सातवें घर में मसनूई लिखा हुआ है, गुटके में देख लो। अब बृहस्पति के मसनूई कौन है?
हम्म।
सूरज और शुक्र।
शुक्र।
बताओ किसको बहा, किसको वहां से निकाल के उपाय करोगे? अब
वहां से सूर्य निकाल देंगे।
हो गया उपाय। समझो नियम समझो। अरे भाई किताब में पंडित जी, मैं बार बार कहता हूँ, ग्यारह सौ तिहत्तर पेज में बेचारे क्या क्या लिख के जाते, उन्होंने संक्षिप्त रूप में, बहुत शॉर्ट में, छोटे छोटे अक्षर के रूप में, एक एक शब्द के रूप में इतने नियम कानून लिख दिए हैं, आप दिमाग तो लगाइए।
गुरु जी बृहस्पति साथ में।
वो तो दस की आज्ञा नहीं है दसवें घर की।
हम्म,
सर एक बात और, अगर शुक्र बुध ही बारहवें घर में बैठे हो तो बुध को भा सकते हैं सर?
यही
हाँ बहा सकते।
गुरु जी बृहस्पति साथ में हो तो गेहूं प्रदान कर सकते हैं।
हम्म, अरे सूरज का जो उपाय होता है वो करो ना, तांबे के चौकोर टुकड़े दबा दो।
बृहस्पति तांबे की चकोट के दबा दें।
हम्म, हो गया काम। दान भी कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, मंदा गिरे तो है ही है, कर सकते हैं।
सर ये सर इसमें तब भी कर सकते हैं जब अगर सूर्य पांचवें घर में हो तब भी।
मैंने बारहवें घर में सूरज मसनूई बोला है, पांचवें में नहीं बोला।
नहीं नहीं, बृहस्पति अगर सातवें घर में हो और उसी
पांचवा
हाँ,
वक्त में अ, सूर्य पांचवें घर में हो जाए।
अरे सूरज कहीं भी हो उसको छोड़ दो, सातवें घर में उपाय कर सकते हैं, बस हो गया उपाय।
हाँ।
हम बृहस्पति सात वाले सूरज में सूरज को निकाल रहे हैं, असली सूरज को नहीं निकाल रहे हैं। अब समझ में आ गया?
हम्म। और सर बुध बारह के लिए हम अंडा ले सकते हैं ना सर?
उसको काउंट मत करो यार, ये बेवकूफ लोग करवाते हैं, ये बेवकूफ लोग करवाते हैं, कोई लाभ बड़ा नहीं मिलता, छोटा मोटा मिल जाए तो मिल जाए, और कई बार तो नुकसान देखे हैं मैंने। मत पड़ना चक्कर में अंडे के,
हम्म।
नुकसान हो जाता है। मेरे पास, मेरे पास ऐसे कई अनुभव आए हैं गधों के, मैंने मना किया सबको।
गुरु जी फिर बुध बुध बारह।
जी क्या कह रहे हो सचिन?
तो गुरु जी बुध बारह के लिए हींग ही बहा दे, वो अच्छा उपाय बताया आपने।
वो तो बोल ही दिया, अब उसको छोड़ो और कोई बात करो। अब सूरज एक के लिए बोला दिन का वक्त, समझ जाओ इशारा, दिन के वक्त उसको सूरज के साथ चलने की आदत होगी, सूरज नेक फल का होगा। रात को चलने की आदत होगी, कामकाज, सूरज मंदे हालत का होगा। सूरज तीसरे घर में हो तो लिखा है दिन की औलाद, सूरज खाना नंबर तीन में लिखा है दिन की औलाद, यानी कि सूरज निकलने के बाद जो औलाद कायम हो जाए, बेटा पैदा हो जाए, बाप के लिए हितकर होगा, लाभदायक होगा। फिर लिखा भतीजे, ऐसा व्यक्ति अपने भतीजों के साथ अच्छे संबंधों में रहता हो, सूरज तीन वाले से पूछ लो, भाई तेरे भतीजों से कैसे संबंध है? जी अच्छे हैं। बेटा कब हुआ? दिन में। अरे सूरज तीन का अच्छा है, बात खत्म, कोई नियम कानून देखने की जरूरत नहीं है, अच्छा असर दे रहा है इसीलिए ऐसा हुआ। हम्म? सूरज चौथे घर का बैठा हो और ऐसे व्यक्ति के अपने बुआ के बेटे के साथ अच्छे संबंध हो जाएं तो सूरज चौथे घर में नेक ही बैठा होगा, मंदा ना होगा। और बुआ के बेटे के साथ संबंध खराब हो जाए तो मंदा होगा, ध्यान कर लीजिए। और दूसरा सूत्र कि सूरज चार वाला अपने बुआ के बेटे की सेवा करे, उपाय हो गया। सूरज तीन वाला अपने भतीजों के साथ अच्छे संबंध रखे, सेवा करे, उनको खुश रखे, हो गया उपाय, मंदा भी है तो भी। सूरज पांचवें घर का इकलौता बेटा, सूरज पांच में हो, इकलौता बेटा हो, अमून सूरज अच्छे असर देगा, इसीलिए तो ऐसा हुआ। उस ग्रह ने अपनी वस्तु कायम की उसी समय में, उसी वक्त, उसी उम्र मियाद में जब वो अच्छा असर दे रहा था। बात को समझिए, इसलिए ये आसान रास्ता दे रहा हूं। ग्रह की अच्छाई बुराई आसानी से आप टटोल सकते हो, पास पाओ, जान सकते हो। सूरज छठे घर में हो, अब छठा घर केतु का भी है, बुध का भी है, बुध के उपाय से अच्छा रहेगा। केतु छठे घर में हो, मंदा कैसे पहचानोगे बताइए आप। और मैंने ये भी बोल दिया बुध का भी है, केतु का भी है, और बुध का उपाय मददगार होगा। और सूरज छह मंदा होगा तो सबसे ज्यादा बुरा असर कहां देगा बताइए। एक सेकंड में आप पकड़ लोगे।
सर सूरज छह मंदा तो केतु मिलेगा।
देखिए मैं सिर्फ दो तीन ग्रह पे ही ज्यादा बात नहीं करूंगा, क्योंकि आप लोगों के लिए किताब छोड़, एक मिनट मधुसूदन जी एक सेकंड, मैं बता रहा हूं ये सूत्र मैं जो दे रहा हूं ये चालीस पचास सूत्र ही दूंगा, बाकी ये सूत्र लगभग दो सौ ढाई सौ हैं, वो आपको पढ़ने होंगे, क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूं मैं किताब नहीं पढ़ा रहा।
भांज, भांजे के ऊपर सर।
पंद्रह क्लास मैक्सिमम कितने की हो जाएंगी? पैंतालीस घंटे की मैक्सिमम।
पैंतालीस घंटे में लाल किताब नहीं पढ़ाई जा सकती, और मैं तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ा सकता, मुझे तो कम से कम चाहिए पांच हजार घंटे। बात को समझो। तो मैं इशारे दे रहा हूं कुछ कुछ, बाकी आपको ढूंढने हैं। मधुसूदन जी अब बोलिए, आप कुछ कह रहे थे।
सर भांजे की सेवा करने से फर्क पड़ेगा छठे घर सूरज।
सर पहले ये बताइए, सूरज खाना नंबर छह में मंदा होगा तो क्या बुरा असर सामने आएगा?
केतु का असर सामने आएगा सर।
केतु पे आएगा, किस रूप में आएगा? अभी इसमें बड़ा गहरा राज है, इसलिए उगलवा रहा हूं आप लोगों से, बहुत गहरा राज है।
टांगों पे चोट लगेगा सर, अपने टांगों पे टांगों पे चोट लगेगा या फिर यूरिनरी यूरिनरी प्रॉब्लम आएगा।
ठीक है, सही चले गए आप। आपने देखा होगा ज्योतिषी लोग अमूमन, मैं खुद देखता हूं, बहुत से लोग देखते हैं, बाकी मुझे पता नहीं, मैं तो देखता हूं, किसी व्यक्ति का राहु केतु मंदा होता है तो मैं राहु के लिए हाथ के नाखून, पांव के लिए पांव के नाखून और उसके खड़ा होने की तरीके देखता हूं पांव के, राहु केतु के लिए। लेकिन सूरज छह में हो तो भी मैं देखता हूं, क्योंकि छठा घर बुध और केतु दोनों का है। बुध से सूरज की मित्रता है, बुध और सूरज दोनों ही केतु के दुश्मन हैं, तो सारा नजला जो बुराई का है वो केतु पे पड़ जाता है। केतु पे पांव की खराबियां, पांव की खराबियां। फिर केतु हमारा छोटा मामा भी होता है, माँ का छोटा भाई। माँ के छोटे भाई को लाभ के लिए अलग उपाय है। अब इस सूत्र को समझो, केतु छठे घर में हो तो उसके पांव, उसके चलने फिरने का ढंग, चार कदम चला के, उसे पता भी मत चलने दीजिए, अपना दिमाग का इस्तेमाल करके करिए, उसको इस महसूस भी मत होने दीजिए। वो अगर जूते पहन के आया, भैया एक बार जूते उतारिए, जूते उतार के बाहर रखवा दीजिए, ऐसे बोल दो, नहीं तो मैं तो कह देता हूँ जूते उतारो, नाखून दिखाओ, जुराब उतारो, ऐसे भी कर सकते हो, कोई समस्या नहीं। ऐसे समय में और एक और सूत्र है, सूरज छह में हो और पैसे की दिक्कत हो। अब देखिए पैसे की दिक्कत कैसे आती है, आप सूत्र को समझना। सूरज छह में नजला गिरा केतु पे, केतु फालतू की टेंशन और भटकाव देगा। जब व्यक्ति में फालतू की टेंशन और भटकाव आएगा तो उसका कामकाज में मन नहीं लगेगा। केतु जब भी मंदा होगा फालतू की टेंशन और भटकाव देगा।
फालतू का घूमना फिरना शुरू हो जाएगा, यानी कि बिना काम के फालतू की भागदौड़। तो जब कोई काम कर रहा व्यक्ति है तो उसके लिए टिकना पड़ता है, मेरी बात समझिए, काम पे फोकस है, फालतू के भागदौड़ में तो काम होगा तो पैसे की भी दिक्कत हो जाएगी। अगर ऐसे हालात हैं तो पंडित जी ने कहा कि बंदरों को गुड़ खिला दो, मकैक बंदर, लाल मुंह वाले बंदर जो कि सूरज से संबंधित है, कुत्तों की सेवा करो, कुत्ते की पालना की जा सकती है। सूरज खाना नंबर छह में, देखिए सूरज के आकाश में चमकने वाला है, खाना नंबर छह, बेसमेंट, गड्ढा, कुएं में गिर गया, सूरज बौखलाया हुआ है। और एक सूत्र कहता है कि समझदार दुश्मन भी बेवकूफ दोस्त से अच्छा होता है, तो सूरज को ही बल दे दो। यहां बंदर लाल मुंह का, सूरज का, उसको गुड़ यानी कि सूरज की ही वस्तु खिला के उसको बल दे दो। वो कमजोर है तो दुश्मनी करेगा, उसे ही बल दे दो तो वो केतु पे नजला नहीं गिराएगा, अच्छे रिजल्ट दे देगा। सूत्र को समझो, अच्छे हालात हो जाएंगे। मामों पे भी विपदा नहीं आएगी, खुद के कामकाज से संबंधित दिक्कत होगी, यानी कि रुपया पैसा नहीं आ रहा होगा वो भी आ जाएगा, और बाकी बुध का माध्यम से भी उपाय हो सकता है। अच्छा, अब एक सूत्र समझना, बड़ा शानदार कॉन्सेप्ट है ये। सूरज सातवें घर में हो तो किताब कहती है कि चंद्रमा को नष्ट करने से मदद होगी। पूनम जी ऐसे ही कहा गया है,
हाँ जी, यही कहा गया है।
है ना? अब आप ये बताइए, सबसे ठंडा ग्रह कौन है? चंद्रमा।
शनि।
चंद्रमा। वो साइंट साइंटिफिक रूल यहां नहीं चलेंगे जो नासा इसरो वगैरह कहते हैं, ये अलग चीज है।
चंद्रमा ही है।
ठंडा ग्रह चंद्रमा। अग्नि किससे ग्रह से संबंधित है? मंगल और सूरज से।
मंगल और सूर्य।
अग्नि कौन है? मंगल और सूरज। सूरज सातवें घर में है अब आप ध्यान करिए, कोई भी आदमी जब कमजोर होता है तो ज्यादा हावड़ तावड़ करता है, ताकतवर आराम से बैठा होता है, कहीं भी हो, ताकतवर दुश्मन के घर में भी जाके आराम से बैठता है, उसे टेंशन नहीं होती। सूरज नीच का, और लाल किताब सूत्रों का सिंपल वे है, जो गिरह बोला गया नीच का, यानी कि वो कमजोर है। सूरज छह में भी कमजोर है, सूरज सात में भी कमजोर है, ऐसे समझिए। और कमजोर आदमी हावड़ तावड़ ज्यादा करता है, फालतू की बोलचाल, नौटंकी पाखंड ज्यादा करता है। एक इंसानी स्वभाव के अनुसार से समझिए। सातवें घर में सूरज शुक्र को जला रहा होगा। पंडित जी ने लिखा चंद्र की मदद। अब यहाँ पे ध्यान करिए, चंद्रमा अच्छा हो तो शुक्र की भी बदी को रोक लेता है, यानी कि जिस घर में सास अच्छी हो उस घर की बहुएं बदमाशी दे पाएंगी क्या? नहीं। सूरज में भी अग्नि है, मंगल में भी अग्नि है, यहाँ सूरज की बात हो रही है सातवें घर में, जिसकी अग्नि से शुक्र जलेगा। तो वो सब बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो बोल दिए। बृहस्पति सात में भी सूरज शुक्र मैंने बोल दिया। दिन में मिलन से संबंधित पति पत्नी के संबंध, वहां भी दिक्कत परेशानी पैदा कर देगा, इसीलिए मना किया गया। फिर किताब में लिखा है चंद्रमा की मदद। चंद्रमा से जब सूरज की अग्नि रात को बुझाओ, सुखाओ, मतलब सूरज की गर्मी को ठंडा कर दो, सूरज जैसे ही ठंडा होगा शुक्र को मदद मिल जाएगी। सूत्र को समझो। हम्म? <coughs> चंद्रमा को नष्ट करने से, अब चंद्रमा तो नष्ट होगा ही ना, अग्नि में तो दूध जलेगा ना चंद्रमा का। <coughs> बात को समझिए। फिर एक और सूत्र लिखा सूरज सातवें घर में, औरत लाजवंती बन के रहे तो ठीक, नहीं तो ना रहे। ये भी लिखा है पूनम जी, ऐसे ही लिखा है ना। शुक्र क्या है? जीवन साथी, पुरुष के लिए स्त्री, स्त्री के लिए पुरुष। लाजवंती, अब लाजवंती का मतलब समझिए, शर्म, संकोच, नियम, कानून, धर्म, हर लिहाज से सिंपल और सोबर। यानी कि वो स्त्री अपने अंदर कोई नीचता ना लाए, यानी कि शुक्र है हमारा, हमारा जीवन साथी, वो अपनी लिमिट में, अपनी औकात में, अपने दायरे में रहे। नहीं तो कौन वहां बैठा है? सूरज जला देगा, गृहस्थी उजाड़ देगा। सिंपल तरीका है पंडित जी का, उसे हम समझ नहीं पाए तरीके से। मैं तो वैसे ही कहता हूं, मैं तो किताब खोलता हूं, उधेड़ता हूं प्याज की तरह, मैं पढ़ाता नहीं हूं।
अच्छा, एक और सूत्र ध्यान करिए, सूरज खाना नंबर नौ में। हकीकत यह है कि सूरज खाना नंबर आठ में भी ताकतवर होता है, लेकिन आठवां घर शनि का हेडक्वार्टर भी है। और जब ग्रहण की बात आती है तो सूरज को भी राहु केतु शनि तीनों से ही कहीं ना कहीं से ग्रहण के हालात मिलते हैं। चंद्रमा को भी शनि राहु केतु तीनों से ही कहीं ना कहीं ग्रहण के हालात मिलते हैं। और उसको भी छोड़ो, चंद्र छह में हो तो भी ग्रहण, चंद्र बारहवें में हो तब भी ग्रहण के संबंध होते हैं। तो नौवें घर में जब सूरज हो तो कहा है ग्रहण के बाद का सूरज, क्योंकि खाना नंबर आठ, शब्द की मर्यादा समझिए, खाना नंबर आठ में सूरज, शनि के हेड क्वार्टर में सूरज, जबकि वो बहुत बलवान होता है। सूरज आठ वाले के सामने किसी की मौत नहीं हो सकती, उस उस बिल्डिंग में किसी की मौत नहीं हो सकती, उस घर में जहाँ सूरज आठ वाला बोला बैठा हो। और अगर सूरज आठ के समय उसका मित्र भी सूरज के साथ ही बैठा हो तो शनि का यमराज, शनि का अंधेरा किसी की मौत नहीं कर सकता उस कमरे में, उस मकान में, इतना ताकतवर। लेकिन सूरज खाना नंबर नौ में जाते ही बोला गया ग्रहण के बाद का सूरज चमकता हुआ, बुलंद, बड़े स्तर का। फिर समझिए, कोशिश करिए। <coughs> सूरज दसवें घर में भूरी भैंस, अमूमन भैंस सभी लोग छटके बोल देते हैं, भैंस तो भैया शनि की चीज, भूरी भैंस। अब इस सूत्र को समझना, सूरज खाना नंबर दस में हो और वो व्यक्ति भूरी भैंस रखे या काली भैंस रखे, ये बताइए। उसके घर भैंस का पालन हो रहा हो, गाँव देहात में बहुत सारे लोग हैं जिनके यहाँ भैंसें होती हैं, मज बोलते हैं पंजाबी में। सूरज खाना नंबर दस वाले के घर में काली भैंस होगी, नुकसान का कारक बनेगी। भूरी भैंस होगी तो लाभ देगी। इस तरीके से उपाय भी लिखे हैं। चंद्र खाना नंबर चार के समय लिखा है तालाब, कुआँ, वैसे तो समंदर भी लिखा है एक जगह, चंद्र नौ में भी समंदर लिखा हुआ है, लेकिन अब बात को समझिए। चंद्र खाना नंबर चार, तालाब और कुआँ, ऐसा व्यक्ति तालाब गंदे करे तो खुशहाल रहेगा या तालाब अच्छे रखे तो खुशहाल करेगा, या ऐसा व्यक्ति तालाब की जमीन को भर के, मिट्टी भर के ऊपर मकान बना ले तब अच्छा रहेगा? बताइए। तालाब के पास उसके घर की गंदगी जाती हो, लिक्विड फॉर्म में, चाहे गंदगी लैट्रिन पेशाब कैसी भी जाती हो, या कुएँ में जाती हो, तो सोचो क्या हाल होगा। उपाय बन गया नहीं बन गया? सचिन कौशिक,
जी बन गया।
बन गया?
बिल्कुल।
हम्म। अच्छा चलो एक और सूत्र समझिए। देखिए मैं कुछ कुछ दे रहा हूं, मैंने बोला था मैं चालीस पचास ही दूंगा, बाकी आपको सब किताब में पढ़ के मिल जाएंगे। चंद्रमा खाना नंबर नौ, जद्दी जायदाद और दुनिया का गैवी समंदर। चंद्र खाना नंबर नौ, जद्दी जायदाद। चंद्रमा का जद्दी जायदाद से क्या ताल्लुक है बताइए? हैं, सोचो।
सर ये बृहस्पति के बृहस्पति के कारण।
बृहस्पति के घर के कारण, और इनकी घनिष्ठ मित्रता है। अब देखिए किसी घर का उस घर के मालिक की वजह से संबंध कैसा हो गया, समझो बात को। जैसे सूरज दसवें घर में भूरी भैंस तो मैंने बोल दिया अच्छा असर दे देगी, काली भैंस नुकसानदायक हो जाएगी, समझो बात को। वैसे ही क्योंकि शनि की चीज थी काली भैंस, तो अब यहाँ पे नौवां घर बृहस्पति का जद्दी जायदाद से संबंधित है, बुजुर्गों से संबंधित है। चंद्र नौ के समय चंद्र का संबंध देखो, उधर सूरज शनि का संबंध कैसा था, इधर बृहस्पति और चंद्र का संबंध देखो, आसान हो गया। हम्म, चंद्र नौ बन गया उपाय। अब ऐसा व्यक्ति चंद्रमा नौ में, में अपने बुजुर्गों की बेइज्जत करता हो, क्या चंद्र अच्छा होगा? चंद्र नौ में अपने माता पिता को तंग करता हो, मारपीट करता हो, उनकी इज्जत खराब करता हो, क्या अच्छा संबंध मिलेगा? नहीं मिलेगा। चंद्रखाना नंबर दस में पानी मगर कड़वा। आप ध्यान करिए, चंद्रमा का नौवें घर से क्या संबंध था और चंद्रमा का दसवें घर से क्या संबंध है। पानी मगर कड़वा। हम्म?
शनि का गुरु जी।
जी,
शनि दसवें
चंद्रमा के शनि के साथ संबंध मैंने बोला नौ में और दो में बहुत अच्छा, तीन में भी कभी कभी अच्छा, लेकिन बाकी घरों में तो चंद्र शनि का अच्छा है ही नहीं ना असर। और गुरु चंद्र में देखो जद्दी जायदाद कितना बड़ा अच्छा दे गई, लेकिन वहां पे बुजुर्गों की इज्जत खराब करते ही आप आसानी, वो व्यक्ति चंद्र नौ वाला अपने बुजुर्गों से झगड़ा फसाद करता है तो समझ जाइए एक सेकंड में आप कि चंद्रमा मंदा असर दे रहा है। सूरज दस में काली भैंस पाली हुई है, सूरज का मंदा असर आ रहा है। हम्म? चंद्र ग्यारह को समझिए, उड़ते बादल, खूनी कुआं, ये शब्द इस्तेमाल किया गया है, हैं? चंद्रमा खाना नंबर चार में तालाब भी बोला, कुआं भी बोला, चश्मा भी बोला, शांति भी बोला, और चंद्रमा ग्यारह में जाते ही उड़ते बादल खूनी कुआं बोल दिया, उड़ते बादल खूनी कुआं।
जबकि खाना नंबर ग्यारह शनिचर बृहस्पति का घर है। और सुन लीजिए, शनिचर बृहस्पति और चंद्रमा मुश्तरका अमूमन नेक असर देते हैं। और सुन लीजिए, बृहस्पति और चंद्र इकट्ठे होकर कहीं भी बैठे हों, उनका हमेशा खाना नंबर ग्यारह पे अपना असर होता है। जिन घरों के दो दो मालिक हैं, खाना नंबर एक सूरज और मंगल इकट्ठे हों, उनका असर हमेशा एक पे होगा। इस असर को भी थोड़ा सा खोल देता हूं। किसी भी घर के जब दो मालिक हों और वो दोनों इकट्ठे मुश्तरका होके कहीं बैठ जाएं तो वो अपने घर को मरने नहीं देते, नष्ट नहीं होने देते। सूरज मंगल खाना नंबर एक को, बृहस्पति शुक्र खाना नंबर दो को, मंगल बुध खाना नंबर तीन को, बृहस्पति सूरज खाना नंबर पांच को, बुध केतु खाना नंबर छह को, बुध शुक्र खाना नंबर सात को, मंगल शनि खाना नंबर आठ को, बृहस्पति शनि खाना नंबर ग्यारह को, राहु बृहस्पति खाना नंबर बारह को। ये भी ध्यान करिए, ये अपने घर को बर्बाद नहीं होने देते, नष्ट नहीं होने देते, मरने नहीं देते, क्योंकि वो दोनों इकट्ठे होकर अपने उस घर के लिए हमेशा बचाव की कोशिश करते हैं, इसलिए ये सूत्र है। अब उड़ते बादल और खूनी कुआं, चंद्रमा ग्यारहवें घर का खूनी कुआं का कारण, चंद्रमा ग्यारह घर का हो, आफत कहां आती है? केतु पे। दूसरा, चंद्र पांच की पांच हिदायतें हैं, उन पांच हिदायतों को अगर व्यक्ति तोड़ दे तो बर्बादी बड़े स्तर पे चली जाती है। सुबह सवेरे केतु के वक्त में घूमना फिरना, ट्रैवलिंग करना, दान पुण्य करना या लेना, शाम पक्की राहु का समय, पूजा पाठ, अध्यात्म, गुरु उपदेश, तो भी आफत। शनिवार के दिन शनि की वस्तुओं घर में लाना नुकसानदायक। शुक्रवार को शुक्र से संबंधित शादी ब्याह, पार्टी फंक्शन, यहां तक कि जिस व्यक्ति का चंद्रमा ग्यारहवें घर का हो वो व्यक्ति शुक्रवार के दिन अपनी पत्नी के साथ स्त्री प्रसंग करे तो भी मंदा असर आता है। और बोलिए, बुधवार के दिन बुध से संबंधित वस्तुओं का या कारोबार या कोई कारोबार से संबंधित फैसला लेना बर्बाद कर देता है, इसलिए खूनी कुआं बोला। और उड़ता बादल, यानी कि जिसका कोई भरोसा ही नहीं, चंद्रमा का उड़ता बादल बरसेगा नहीं बरसेगा कोई गारंटी नहीं, यानी कि पैसे के मामले में बादल पानी भर के लाता है चंद्रमा की वस्तु, लेकिन उन बादलों में पानी होगा तभी तो बरसेगा, पानी नहीं होगा तो क्या बरसेगा? सीधा नियम है। शुक्र खाना नंबर, माफ करना, चंद्रमा खाना नंबर बारह, सफेद बिल्ली। चंद्रमा खाना नंबर बारह, सफेद बिल्ली। और बारिश का पानी, मीह का पानी, मतलब बारिश को मीह बोलते हैं पंजाबी में, मीह का पानी मददगार होगा, सहायक होगा। सफेद बिल्ली। और ध्यान करिए, बिल्ली एक ऐसा जानवर है एकदम पूरा दूध की तरह व्हाइट मिल सकता है, और जानवर अमूमन नहीं मिलेंगे आपको। सफेद बिल्ली, बिल्ली किस ग्रह से संबंधित है भाई?
राहु से।
शुक्र से सर।
और सफेद रंग किस, सफेद रंग किससे संबंधित है?
चंद्र से।
शुक्र भी, शुक्र।
चंद्रमा का रंग दूध बोला है मैंने, सुना करो ध्यान से, अधूरा मत सुनो। अब सफेद बिल्ली का मतलब चंद्र बारहवें घर वाला व्यक्ति, और यह भी लिखा है कि मंगल की मदद चंद्रमा को मिल जाए तो अच्छा होगा, यह भी लिखा है। तो अब तीनों सूत्रों को समझिए। मंगल की मदद यानी कि मीह के बारिश, यानी कि बारिश के पानी में मंगल की सौंफ और नीम के पत्ते उबाल के कंटेनर भर के सील करके घर की छत पे रख दो, कांच का मर्तबान। मंगल की मदद छत, छत क्या है? खाना नंबर बारह। चंद्रमा को बारहवें से हटाना बहुत टेढ़ा काम। कारण कम से कम चंद्रमा बारहवें घर में हो तो तिरतालीस दिन लगातार दूध बहाइए नदी नहर में चावल मिला के, और उसे बृहस्पति की मदद भी दी जा सकती है। तिरतालीस दिन तो आज के समय में करते नहीं, तो ये परिवर्तन हमें ज्योतिषियों का काम है, हमारा काम है, ये हमें करना पड़ेगा नए सिरे से। चंद्रमा को मंगल की मदद हो गई इस तरीके से। फिर लिखा सफेद बिल्ली। अरे भाई सफेद बिल्ली को खाना पीना खिलाते रहिए, सेवा करिए ना, चंद्र बारहवें का बुरा असर खत्म हो जाएगा। सिंपल सा तरीका। फिर लिखा मी का पानी, तो मी का पानी भर के रखा जा सकता है, उस पानी से नहाया भी जा सकता है, वो तो बृहस्पति सातवें घर में भी मी का पानी, बारिश का पानी का लाभ मिल जाता है। शुक्र खाना नंबर एक में लिखा पराई औरत की मोहब्बत। तो शुक्र के बनावट में कलेश है। शुक्र मसनूई बनता है राहु केतु से। राहु की चुस्ती चालाकी चंटपना होशियारी, केतु का भोलापन, मासूमियत। पुरुष के लिए स्त्री, स्त्री के लिए पुरुष शुक्र है लाल किताब के अनुसार। और दुनिया के सबसे बड़े धोखे इसी संबंध में मिलते हैं, स्त्री पुरुष को और पुरुष स्त्री को। जिस टेबे में राहु मंदा हो उसका जीवन साथी अमूमन सिर्फ शुक्र को ही मत देखिए, टेबे में राहु भी होता है एक शुक्र के अलावा। जब राहु शुक्र बेशक अच्छा बैठा हो लेकिन राहु मंदा हो तो क्या उस व्यक्ति के जीवन साथी में राहु के अवगुण उसके शुक्र तक ना जाएंगे? ध्यान करिए। अब दूसरी बात, शुक्र खाना नंबर एक में गद्दी राजा, राजा के स्थान पे, तो वो अपनी ना चलाएगा क्या, अपनी मनमर्जियां ना करेगा क्या? इसलिए चरित्रहीन होना बहुत आसान। और शुक्र की तो बनावट में राहु केतु का भेद छुपा हुआ है। दुनिया जहां के सबसे बड़े धोखे फरेब पति पत्नी के बीच में ही होते हैं, बाकी तो सब बेवकूफ बनाने वाला सिस्टम है। सबसे बड़े धोखे इसी संबंध में होते हैं। और जब शुक्र को ही गद्दी मिल जाए, गद्दी मिलने का मतलब है राजा यानी कि रानी, स्त्री गिरे है तो अब वो अपनी मनमर्जियां ना चले, ऐसा कैसे हो सकता है? अब एक और सूत्र बताता हूं, उसके बाद क्वेश्चन आंसर लूंगा। शुक्र घर चार में राशिफल का है, किताब कहती है कि चंद्रमा का उपाय मददगार होगा, और किताब में यह भी लिखा है कि मामू बर्बाद। इस सूत्र को खोलिए कोई, मैं चाहूंगा। हम्म? कौन बताएगा बताइए, कोई बताना चाहेगा?
सर यहाँ पे चंद्रमा और शुक्र, सर सर यहाँ पे चंद्र और शुक्र मिलके केतु खराब हो जाएगा ना सर?
ऐसा किसने बोल दिया चंद्र, चंद्र और शुक्र से केतु खराब हो जाता है? हम्म? यहाँ छोटे बड़े मामा की तो बात ही नहीं हो रही।
चौथे घर में शुक्र जो चंद्र के घर में है।
हम्म हम्म चंद्र और शुक्र के मिलने से मामा और ससुर बर्बाद होता है, तो फिर ससुर बर्बाद कैसे हो रहा है भाई? ससुर तो राहु की पुरुष के लिए और स्त्री के लिए बृहस्पति की चीज है। हम्म? हम्म। बोलिए। अब इस सूत्र को ध्यान करना बहुत ध्यान से। खाना नंबर चार, पूर्ण मलकियत चंद्रमा की, वहां पे बैठा शुक्र। इसको आपको समझना पड़ेगा कि शुक्र और चंद्र इकट्ठे यानी कि मुश्तरका होके बैठे हुए हैं, और मामा का घर बर्बाद, जो कि चंद्र और शुक्र मिलने के कारण ही होता है, ये बदमाशी वहीं से पैदा होती है। यानी कि किसी भी ग्रह का उसके घर में बैठना ये भी साबित करता है कि वो दो ग्रह मिल रहे हैं। मैंने इसलिए ऐसे ऐसे कुछ टॉपिक आपको बताए हैं। नौ ग्रहों में अगर सारे घर घर के बोलूंगा तो 144 टॉपिक, और 144 में भी सिर्फ एक एक तो एक ग्रह का बोलूंगा नहीं, दो दो तीन तीन बोलूंगा। और मैंने खुले शब्दों में बोला है आज आपको कि गुटखा ले लीजिए, मामूली सा हमारे गुड़गांव में 300 का मिल जाता है, हो सकता है आपके यहाँ साढ़े तीन सौ चार सौ का मिल जाएगा, शायद उस पर साढ़े चार सौ प्रिंट रेट है या 400 प्रिंट रेट है। उपाय बनाना आपको बताया आज, ग्रह को नेक करना इन्हीं सूत्रों से बताया आप, कुछ उदाहरण 40-45 उदाहरणों से। ग्रह को खुश करके उससे लाभ लेना बताया, जैसे सूरज खाना नंबर 6 में बंदरों को गुड़। 12 के 12 घरों में 9 के 9 घरों के इसी प्रकार से उपाय बनाए गए हैं। नीच के ग्रह का डायरेक्ट उपाय नहीं करना चाहिए, पंडित जी ने भी नहीं किया है। ग्रह फल के ग्रहों का उपाय मसनूई रूप में तोड़ के या बना के कर दीजिए। आज यहीं पे रिकॉर्डिंग मतलब क्लास रोकता हूं, आप लोग क्वेश्चन आंसर दोहरा दीजिए। मैं आज ये एक पेज लिख के बैठा था और सिर्फ ये 4-5 लाइन पे बोल पाया हूं, बाकी सब बच गया, क्योंकि <clears throat> अगर उदाहरण नहीं दूंगा तो आप लोगों के आगे क्लैरिटी नहीं हो गई, इसलिए उदाहरण दे दे के बढ़ाया। और मेरे ख्याल से आज आप लोगों में से सभी ये बात कह सकते हैं कि लाल किताब को अगर पढ़ाया जाए तो चार पाँच छह हजार घंटों का टाइम चाहिए, क्योंकि मैंने बोला ना कि दो तीन लाइन पकड़ लेता हूं तो उस पर ही इतना मटेरियल होता है बोलने के लिए, बहुत ज्यादा होता है। और चार पांच साल का ना तो आपके पास समय है ना मेरे पास समय है, तो मैंने सीधा आपके लिए रास्ता बता दिया जो बिल्कुल नेक है। और मैं आपको ये भी बता दूं, किताब के बाद हूं मैं, किताब पहले है, किताब बहुत पहले है, किताब पढ़िए अगर आपको ऊंचाई पकड़नी है। मैं भी किताब के पढ़ पढ़ के ही यहां तक आया हूं। मैंने पेज में लिखी है कम से कम कम से कम एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस चौदह सोलह सत्रह लाइन, लेकिन मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी है सिर्फ एक दो तीन चार पांच लाइन। मतलब शॉर्ट में लिख लेता हूं कि आज मैं इस पे बोलूंगा, भूल ना जाऊं। और ये कला सीखने के लिए सिर्फ आपको किताब पढ़नी है। मेरी हाथ जोड़ के विनती है, हमारी प्राचीन विद्याएं बर्बाद हो रही हैं, इनको बचाइए। मैं इसीलिए सस्ते से सस्ता कोर्स बनाने की कोशिश करता हूं। मेहनत करिए, आपके हाथ में रामबाण होगा, कहते हैं ना, मेहनत करिए। कोई क्वेश्चन है दोहरा लीजिए, कोई क्वेश्चन नहीं है।
हाँ सर, मेरा क्वेश्चन
अभिजीत, आपकी आवाज, आवाज एक बार भी आपने चार छह बार बोला, एक बार भी अच्छी आवाज नहीं आई है। नेट कनेक्शन थोड़ा ठीक करो।
सर बुध बारह की आपने हींग का बताया कि जल प्रवाह कर सकते हैं।
क्वेश्चन
हाँ कर सकते हैं,
अ, अगर चौथे घर में मंगल हो तो बुध की चीज कर सकते हैं सर जल प्रवाह?
अरे कर दीजिए, क्या आफत है, टेंशन क्यों ले रहे हो,
राइट सर।
कर दीजिए। मंगल का तो अपना अलग ट्रीटमेंट होगा ही होगा ना, पहले वो कर दो।
छठे में सूरज भी है।
हम्म,
छठे में सूरज है और बारहवें में बुध।
तो क्या हो गया, सूरज बुध को मिला दो,
तो बुध को करते बुध है।
सूरज बुध को मिला दो साहब। हम्म, अरे हींग में सफेद नमक मिला दो, पिसा हुआ हो गया काम।
अच्छा, ठीक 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 है। ठीक है सर।
अब बोलो अंकल, अंकल यार आप इतने सीनियर आदमी हो, अब बताओ ये भी।
श- शनि तो मिला हुआ सर तीन से। नहीं सर, कंफ्यूजन हो रहा है सर।
<laughs> अब मैंने बोला ना, कोई बात, शनि तीन में है, बुध अकेला बारहवें में है, घबराने की जरूरत नहीं है, अच्छा योग है,
शनि तीन में है। नमक तो अपने आप मिल गया सर, शनि तीन में। शुक्र भी साथ है ना सर?
तब भी अच्छा योग है, कोई टेंशन नहीं है,
शुक्र बुध। राइट सर.
टेंशन ना लीजिए। हाँ सचिन कौशिक बोलिए, सचिन कौशिक।
राइट.
गुरु जी बुध हाँ गुरुजी बुध बारह में जो आपने उपाय बताया है एक, वो नाक छेदने वाला।
तुम लोग उपाय तक क्यों अटक जाते हो, उपाय को समझते क्या हो यार आप लोग?
नहीं गुरुजी मैं पूछ रहा हूँ उसका मतलब क्या है?
ये उंगलियों के टिप पे आ जाएंगे। आप किताब में मेहनत, उपाय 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 कुछ, मैं यार उपाय कभी पढ़े ही नहीं है मैंने, मैं किताब के उपाय कराता तक नहीं हूं, मैं गिरह को पकड़ा, गिरह की वस्तु पकड़ी, करिए कर ले बस। आप मेहनत करो, उपाय में मत फंसो ज्यादा, पहले मेहनत।
गुरुजी उसका मतलब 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 पूछना चाहता हूँ, जैसे कि आपने खोल के बताया आज मटके के बारे में, तो ये जो नाक छेदने का है उसका मतलब क्या है?
अब सुन लो, मैं बता देता हूं, मैं बता देता हूं, गिरह का, किसी भी गिरह का उपाय का मतलब इतना इतना होता है कि उस गिरह की उपाय करवाने का मतलब है वो ग्रह मंदा असर दे रहा है। एक उस ग्रह का मंदा असर दूर हो जाए तो उसको नवा धुवा के साफ कर दिया जाता है, कोई ग्रह कहीं से कहीं नहीं जाता। आपके घड़े बहाने से, हिंग बहाने से इतने बड़े बड़ी एनर्जी वाले ग्रह जहां पे इंसान की औकात नहीं है, अभी तरफ सिर्फ चंद्रमा तक पहुंच पाया है, है? उनके उपाय हम कर लेंगे क्या? बस हमारी ऑरा में जो नेगेटिव एनर्जी है ना, वो हम धो देते हैं और कुछ नहीं है। कोई ग्रह कहीं नहीं जाता, बुध बारह का बारह बैठा रहेगा, नौ का नौ बैठा रहेगा, आठ का आठ बैठा रहेगा, कोई भी ग्रह, चाहे चार में भेजो चाहे मंदिर में भेजो, कोई कहीं उठ के नहीं जाता। ग्रह का उपाय का मतलब है कि ये बच्चा गंदा है, मिट्टी से सड़ा हुआ है, कीचड़ में गिरा हुआ है। छोटे बच्चों को, जब मैं छोटा था तो मेरी बहुत हरकतें करता था, स्कूल का बस्ता, मतलब बारिश हो रही है तो बारिश में पूरी किताबें भीग के जाती थी, घर जाके चांटे पड़ते थे अच्छी तरीके से, बात को समझ रहे हो? फिर माँ ताजे पानी से नहा देती थी और बढ़िया कपड़े पहना देती थी। ऐसे ही उपाय करके आप ग्रहों को नवा धुवा के साफ कर लेते हो, कोई कहीं नहीं जाता, बस उनकी तासीर बदल जाती है, जो उनकी बुराइयां थी तासीर बदल के बुराइयां नहीं मिलती हैं और कुछ नहीं। आप समझ गए? जिन ग्रहों तक इंसान की पहुंच नहीं है आज तक, इतनी रॉकेट साइंस होने के बाद, उनको आप सोच रहे हो कि वो बह जाएंगे चार में या मंदिर में भेज दोगे चले जाएंगे, वो अपनी चाल बदल देंगे क्या हमारे भविष्य के लिए, हमारे उपाय के लिए? ऐसा हो सकता है? उनको नेक कर लिया जाता है, और उनको नेक नहीं, उनके असर को नेक। ठीक है जी। अभिजीत, अभिजीत चौधरी,
हाँ सर। सर ये अ, जो ग्रह, हाँ, सर जो ग्रह अ, लगन के मुताबिक ग्रह फल है, वो अगर वर्षफल के मुताबिक राशिफल है तब हम उसका उपाय ले सकते हैं।
हाँ कर सकते, कोई दिक्कत नहीं, वो तो वर्ष का उपाय होता है ना, कर सकते हैं, वर्ष का उपाय है, कोई दिक्कत नहीं है।
सर और एक क्वेश्चन है सर। हाँ। और सर जैसे चंद्रमा अमूमन हर घर में राशिफल का माना गया, अगर चंद्रमा चार का हो और या फिर चंद्र का वक्त में जन्म हुआ हो, तो अगर चंद्रमा राशिफल के घर में भी हो तो भी वो ग्रह फल का।
हम्म। वो तो मंदा असर देता ही नहीं किसी भी ग्रह के वक्त में, राहु आठ में हो, राहु के वक्त में ग्रहण उसका जन्म हो जाए तो अमूमन मंदा असर नहीं देता। अमूमन का मतलब नब्बे पिचानवे छियानवे परसेंट की बात करिए।
बुध आठ में बैठा है, बुध के समय में व्यक्ति का जन्म हुआ है, क्योंकि वो दिन के हिसाब से बदल जाता है। आप समझ गए? मान लीजिए शुक्रवार को जन्म हुआ बुध के समय में, ठीक है, बुध आठवें में या बारहवें में या नौवें में आ गया, तो किताब में यह भी तो लिखा है बुध को दिन वाले बार, दिन था शुक्रवार तो शुक्रवार, शुक्र के लिए घर कौन है?
हम्म।
सात, तो बुध को घर सात में मानिए तो वो आठ में है ही नहीं, तो क्या वो मंदा असर देगा? खत्म किस्सा, हो गया क्लियर। हम्म।
हम्म।
और दूसरा पॉइंट ये है कि फिर भी वो दो चार पांच परसेंट अगर मंदा असर दे तो दिन वाले ग्रह को नेक कर लो, यानी कि शुक्र को हुआ तो शुक्र को, शुक्रवार को हुआ जन्म तो शुक्र को ठीक कर लो, खाना नंबर सात का मान के, बस और क्या है, हो गया।
हाँ, मतलब
इसलिए उपाय की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती इस विषय पे, ठीक है।
हम्म, मतलब सर इसमें चंद्रमा के केस में ये पूछ रहा हूँ, इसलिए पूछ रहा हूँ सर क्योंकि चंद्रमा को अक्सर बोला गया कि हर घर में राशिफल का है, परंतु चंद्र के वक्त में जन्म हुआ तो भी हम इसको ग्रहफल मांगेंगे
हाँ तो चंद्रमा का उपाय कर लो, क्या दिक्कत है, हैं?
न- अगर चंद्रमा के वक्त में अगर।
अरे वो सूत्र अलग है, उसको इससे क्या जोड़ रहे हो यार, उसका कोई नियम थोड़ी ना है, ऐसे थोड़ी ना होता है कि सोम चंद्रमा के वक्त में जन्म हुआ तो चंद्रमा को जन्म वक्त का ग्रह तो बुरा असर देता ही नहीं। हम्म?
अच्छा अच्छा।
वहम से बाहर निकलो, इधर की उधर चीजें मत घुसाओ, जो जहां पे जितना है वो उतना ही रखो, ऐसे घुसा दोगे तो सब चीजें उलट पलट हो जाएंगी। कॉमन सेंस लगाओ,
हम्म हम्म, सही है सही है। हाँ सर अभी और एक क्वेश्चन।
जन्म वक्त का ग्रह मंदा असर देता ही नहीं।
हम्म, सर यहाँ पे शुक्र और चंद्रमा जब चौथे घर में हो, अभी उसी वक्त में हम अगर बृहस्पति अगर छठे घर में हो तो वो शुक्र वहां पे खराबी का असर कम हो जाएगा क्या सर?
हम्म? शुक्र का उपाय करो, ऐसे मत सोचो। शुक्र छह में हो, बृहस्पति दो में हो तो अच्छा हो जाएगा, मंगल दो में हो, शुक्र छह के समय तो अच्छा हो जाएगा। शुक्र चार के समय कुएं में दूध डाल देना अच्छा असर होगा, दूध हल्दी चावल बहा देना अच्छा असर होगा नदी नहर में। शुक्र चार का भी लेकिन प्रॉपर अपना उपाय कर दिया जाए तो बेहतर है। दो और सात खाली हो तो बहुत जल्दी जरूरी है कि उस आड़ू की गिटक में सुरमा भर के दबा दिया जाए, पार्क में, घास में, मैदान में, ऐसे। और कोई सवाल?
ठीक है सर।
गीता जी, गीता शर्मा जी, चलिए फिर अब दो तीन दिन की छुट्टी है, पंद्रह तारीख को नया बैच शुरू होगा।